Hello everyone, very welcome to Step Up Academy. मेरा नाम है Rahul Gurung और आज हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं Chemistry का Coordination Chemistry, जो कि इनऑर्गेनिक Chemistry का पार्ट होता है भाई साहब, उसका वन शॉट पढ़ने वाले हैं। ठीक है जी, चलिए फटाफट फुर्ती से इसका वन शॉट देख लेते हैं कि भैया कहानी क्या शुरू होने वाली है। और हाँ, इसको शुरू करने से पहले आपको जरा सा ये समझा दिया जाए कि भैया इसके नोट्स चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल हो जाते हैं, तो वहां टेलीग्राम चैनल को कर लो ज्वाइन। और इसके पहले भी बहुत सारे लेक्चर्स के जो नोट्स हैं वो मैंने वहां पे प्रोवाइड करवा के रखे हुए हैं। यही जो हैंड रिटन वाले भैया मेरे हाथों से, मेरे इन्हीं हाथों से मैंने इन्हें लिखा है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखो भाई साहब, जब कभी भी Coordination Compound की बात की जाती है तो शुरुआत कहां से हुई है, जरा शुरू से देख लेते हैं। एक्चुअल में क्या देखा गया कि जब एक इनऑर्गेनिक Chemistry में इस तरह की कोई रिएक्शन परफॉर्म हो रही थी जिसके अंदर आपके पास में मिल रहा था पोटाश एलम। अब क्या हुआ, जब ये पोटाश एलम आपके पास में जो मिला, जिसको हम नॉर्मल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, फिटकरी बोलते हैं, तो यहां पर यह पाया गया कि जब इसको यहां पर वाटर के अंदर किया जाता है डिसॉल्व, तो डिसॉल्व करने पर क्या होते हैं, इनके हमें मिल जाते हैं कैटायंस। ठीक है भाई साहब, डिसॉल्व करने पर क्या मिलते हैं, कैटायंस। क्या बोलना, एक सीधी सी बात बोलता हूं कि भैया इनके क्या मिल जाते हैं हमें, आयंस मिल जाते हैं। तो पानी के अंदर जब इसे डिसॉल्व करा तो पानी के अंदर डिसॉल्व करने पर इनके डिफरेंट आयंस यहां पे फॉर्म हुए। अब आयंस क्या क्या मिल जाएंगे आपको भाई साहब, जैसे आप बात करते हो एल्यूमिनियम की, तो यहां पर जो एल्यूमिनियम है ये A L three positive में कन्वर्ट हो गया। अगर बात करता हूं सल्फेट की तो ये कन्वर्ट हो जाएगा S O four two negative में। साथ ही साथ मैं बात करता हूं पोटेशियम की, तो ये किसमें कन्वर्ट हो रहा था, पोटेशियम पे कन्वर्ट हो रहा था। तो पानी में जब इसको डिसॉल्व करा गया तो ये अपने आयनिक फॉर्म में इस तरह से कन्वर्ट हो गया। अब जैसे ये यहां पर कन्वर्ट हुआ तो इसने जो अपनी आइडेंटिटी थी वो क्या कर दी, लूज कर दी। आइडेंटिटी को क्या कर दिया भैया, इसने लूज कर दिया। कैसे लूज कर दिया, बोले भाई साहब पहले तो पोटाश एलम था, इतना बड़ा मॉलिक्यूल था, पर जैसे ही पानी के अंदर डाला तो पानी के अंदर डालने पर एल्यूमिनियम अपना अलग कहानी लेकर बैठ गया, सल्फेट अपना अलग नेचर लेकर बैठ गया, पोटेशियम अपना अलग नेचर लेकर बैठ गया, जबकि ये जब साथ में थे तब कुछ अलग ही कहानी कर रहे थे। तो जब ऐसे सिचुएशन को पहली बार ऑब्जर्व करा गया कि जब कोई इस तरह से इनऑर्गेनिक कंपाउंड वाटर में डिसॉल्व करने पर इस तरह से आइडेंटिटी को लूज कर देता है, तो इस सिचुएशन पे कहा गया कि भाई साहब ऐसे जो कंपाउंड होंगे उन्हें कहा जाएगा डबल सॉल्ट। ठीक है जी, क्या कहा जाएगा, डबल सॉल्ट, जो अपनी आइडेंटिटी को क्या कर देते हैं, लूज कर देते हैं जब उन्हें पानी के अंदर डिसॉल्व कर दिया जाता है। दूसरी कंडीशन पे जब आपने यहां पर देखा कि भैया जो पोटेशियम फेरोसाइनाइड यहां पे फॉर्म हो रहा था, तो पोटेशियम फेरोसाइनाइड के रिगार्डिंग यह देखा गया कि जब इसको यहां पर पानी में डिसॉल्व किया गया, ठीक है, यहां पर लिख देता हूं, इसको जब वाटर के अंदर डिसॉल्व किया गया तो डिसॉल्व करने पर यह पाया गया कि इसका जो आयनिक कंपोजिशन बन रहा है, देखो है तो ये सॉल्ट, ये भी सॉल्ट है, क्यों? क्योंकि सर यहां पर इनऑर्गेनिक compounds है, यहां पर आपके आयनिक बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहे हैं, पानी में डालने पर आयनिक बॉन्ड क्या होता है, वो पोलर होने की वजह से ब्रेकडाउन हो रहा है। यहां पर भी ब्रेकडाउन हुआ। जब ये यहां पर ब्रेकडाउन हुआ तो ब्रेकडाउन होते टाइम पर हम लोगों को जो यहां कंपाउंड मिला था ना, इसी से लिखा ना, तो यहां पर क्या मिला है हमको, आयंस मिले। परंतु देखने वाली बात यह थी कि इसके जो आयंस मिले थे वो कुछ ऐसे मिले थे, F E C N six four negative, ये इस तरह का एक आयन मिला। मतलब यह है कि यार जो आयरन है उसने साइनो ग्रुप को छोड़ा ही नहीं, उसने उसको पकड़ के रखा। पहले भी वो साइनो ग्रुप को अपने पास पकड़ के रख रहा था, अभी भी उसने उस साइनो ग्रुप को अपने पास पकड़ के रखा, जिस वजह से वाटर में डिसॉल्व करने के बाद भी ये अपनी सॉलिड स्टेट को मेंटेन कर पा रहा था। तो जब ये पाया गया कि भैया वो अपनी ओरिजिनल स्टेट को मेंटेन कर रहा था, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसने आइडेंटिटी लूज नहीं की। ठीक है, क्या बोला जाएगा कि इसने पानी में डिसॉल्व करने पर डिड नॉट लूज आइडेंटिटी, इसने अपनी आइडेंटिटी को लूज नहीं करा। और जब इसने अपनी इस आइडेंटिटी को लूज नहीं करा तो सबका दिमाग उड़ गया, सबका बिल्कुल क्या बोलते हैं फेस उड़ गया, या बोला जाता है भेजा उड़ गया, और सब लोगों ने बोला यार ये तो बड़ी कॉम्प्लेक्स सी चीज हो गई। तो जब इन्होंने यहां पर बात करी कि सर यहां पर हो गई है कॉम्प्लेक्स सी चीज, तो क्यों ना इसका नाम रख दिया जाए कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। ठीक है भाई साहब, क्या रख दिया गया इसका नाम, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट रख दिया गया। क्यों? क्योंकि फर्दर मोर ये क्या है, कैटायन और एनायन का ही एक आपके पास में फॉर्म है, जो कि यहां पर अभी कैटायनिक रूप पे रखा हुआ है। ठीक है, तो इसको क्या नाम दे दिया गया, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट, जबकि यहां पर क्या कर दिया गया, इसको डबल सॉल्ट दे दिया गया। ध्यान रखना इस पॉइंट को कि एक तरफ जहां आइडेंटिटी लूज हो जा रही थी तो वो डबल सॉल्ट था, जहां आइडेंटिटी लूज नहीं हो रही थी वो क्या था, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट था। और इसी कॉम्प्लेक्स सॉल्ट पे ये जो चीज हमें मिल रही थी इसी को ही बाद में जाकर क्या नाम पड़ गया, इसको नाम पड़ गया कॉम्प्लेक्स compounds, या फिर और ज्यादा अच्छे से बोला जाता है तो कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स कंपाउंड इसका पूरा नाम रखा गया। क्यों? क्योंकि देखो पहले सब कुछ कॉम्प्लेक्स था, सबको बहुत ज्यादा समस्या हो रही थी, कॉम्प्लेक्सिटी जनरेट हो रही थी। उसके बाद में जब यह पता चला कि भैया ये coordination की वजह से इस तरह की कॉम्प्लेक्सिटी को जनरेट करते हैं, तब कहीं जाकर बिल्कुल एंड में इसको सामने वाले ने समझा कि भैया इसका नाम क्या रखोगे, कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स compounds. ठीक है जी, क्लियर हो गई बात। चलो अब फटाफट जानते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों के पास में आने वाला है वर्नर्स थ्योरी। बहुत बार पूछा जाता है। वर्नर्स नाम के वैज्ञानिक ने यहां पर 1893 में इस थ्योरी को दिया गया। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना कि जब इसने ये अपनी थ्योरी दी थी, ठीक है, सबको पता है आगे जाके थोड़ा सा लफड़ा हुआ था इस थ्योरी में, परंतु जब इसने अपनी थ्योरी दी थी तो ये थ्योरी तब दी थी जब इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी वहां नहीं की गई थी, मतलब उसके बारे में डिस्क्राइब प्रॉपर नहीं किया गया था। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी जे जे थॉम्सन ने करी थी 1896 में, परंतु वर्नर्स ने 1893 में इस थ्योरी को दे दिया था, जिस थ्योरी के रिगार्डिंग उन्होंने यह बताया कि जितने भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं दो तरह की वैलेंसीज को कंटेन करते हैं। क्या बोल के रखा रे भाई, दो तरह की वैलेंसी को कंटेन करते हैं, एक होती है प्राइमरी वैलेंसी, एक होती है सेकेंडरी वैलेंसी। जहां प्राइमरी वैलेंसी की बात करता हूं तो प्राइमरी वैलेंसी डिपेंड करती है किस पर, ऑक्सीडेशन नंबर पे। ध्यान रखना रे भैया, किस पे डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है ऑक्सीडेशन नंबर पर। अब ऑक्सीडेशन नंबर किस तरह से आप लोग फाइंड आउट करते हो सर, बहुत आसान है। एक क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो तीन क्लोरीन तीन इलेक्ट्रॉन लेंगे, तीन क्लोरीन अगर तीन इलेक्ट्रॉन लेंगे तो कोबाल्ट जो रहेगा उसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हो जाएगा रे भाई, कोबाल्ट का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो हो जाएगा प्लस थ्री। ठीक है, ये ध्यान रखना। ऑक्सीडेशन स्टेट की बात कर, सॉरी ऑक्सीडेशन स्टेट बोल रहा हूं, ऑक्सीडेशन नंबर की बात करता हूं। कोबाल्ट कितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा रे भैया, प्लस थ्री वाला काम करेगा। उसके बाद C O N H three six यहां पर बात करते हैं तो हमें पता है जो भैया अमोनिया होता है वो न्यूट्रल होता है और क्लोरीन यहां पर माइनस का होता है, तो अगेन कोबाल्ट कितना बन रहा है, प्लस थ्री। फिर उसके बाद में ये वाला कंपाउंड है भाई साहब, ये वाले कंपाउंड में भी क्या हो जाएगा, जो कोबाल्ट होगा वो आपके पास में प्लस थ्री देगा ऑक्सीडेशन नंबर। आगे मैं निकालना सिखा दूंगा, लोड नहीं लेना भाई साहब। तो at the end of the story यहां पर मुझे यह समझ में आया कि जब कभी भी मैं प्राइमरी वैलेंसी की बात करता हूं तो प्राइमरी वैलेंसी का मतलब होता है oxidation number of this metal atom. ठीक है, ये क्या बोल के रखा था, वर्नर्स ने बोल के रखा था। ये प्रॉपर्टी कैसी होती है, नॉन डायरेक्शनल होती है, क्योंकि देखो यहां पर भी आप प्लस थ्री बना रहे हो, यहां पर भी प्लस थ्री बना रहे हो, यहां पर भी प्लस थ्री बना रहे हो, तीनों में लिखने का तरीका अलग है, परंतु तीनों का कोऑर्डिनेशन नंबर जो आया है वो बिल्कुल क्या आया है, सॉरी ऑक्सीडेशन नंबर जो आया है वो क्या आया है, बिल्कुल सेम आया है। सो फॉर दैट रीजन ये क्या है, नॉन डायरेक्शनल है। परंतु जब कभी भी मैं यहां पर देखता हूं सेकेंडरी वैलेंसीज, तो सेकेंडरी वैलेंसी किस पे बात करती है, कोऑर्डिनेशन नंबर पे बात करती है। कोऑर्डिनेशन नंबर मतलब क्या, नंबर ऑफ लिगेंड्स जो कि जुड़े हुए होते हैं सेंट्रल मेटल एटम के साथ में। ठीक है भाई साहब, सेंट्रल मेटल एटम कौन है, ये ये मेटल एटम है, इसके साथ जितने नंबर ऑफ लिगेंड्स जुड़े हुए रहेंगे वो क्या कहलाएगा, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाता है। और लिगेंड्स का अगर कॉन्सेप्ट मैं बताऊं ना, तो लिगेंड्स का एक बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अगर मैं यहां पे बात करता हूं कि सर मेरे पास में एक मेटल एटम है, ठीक है भैया जी, ये क्या है, मेरे पास में एक मेटल एटम है। इस मेटल एटम को चारों तरफ से अगर मैं यहां पर बोलूं किसी ने घेर कर रख दिया है, ये देखो, ये इधर से भी घेर दिया, इधर से भी घेर दिया, ऐसा एक थोड़ा सा इधर से घेर दिया, एक थोड़ा सा इधर से घेर दिया। तो भाई साहब यहां पर बहुत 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 ही ज्यादा सिंपल सा आपके पास में कॉन्सेप्ट निकल कर आएगा कि यहां पर जो आपके पास में सेंट्रल मेटल एटम बैठा हुआ है, ठीक है, इस मेटल एटम को जरा सा हम क्रिएटिव बना देते हैं। यहां पर बैठा हुआ है हमारा सेंट्रल मेटल एटम और उसको यहां पर जितने भी सारे लिगेंड्स ने घेर कर रखा हुआ है, ठीक है भाई साहब, ये रहे हमारे कौन, लिगेंड्स, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, इसको घेर कर रखे हुए रहते हैं। तो जितने लिगेंड्स इसको घेर कर रखेंगे तो वही क्या कहलाएगा हमारे पास में, वही कहलाता है इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाता है। मेटल एटम को जितने लिगेंड्स घेर कर रखते हैं दैट इज नोन एज उसका वो क्या कहलाएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाता है। नाउ ये प्रॉपर्टी क्या होती है, डायरेक्शनल होती है, क्योंकि इसके अंदर आप हमेशा एक जैसी वैल्यू को काउंट वहां पर करके दिखा रहे हो, ठीक है भाई साहब, समझ में आ गई बात। जैसे CO है, यहां पर तीन क्लोरीन और साथ ही साथ में n नंबर ऑफ H2O के साथ में घिरा हुआ है। ये n नंबर ऑफ H2O 1 2 3 4 5 6 कितने भी हो सकते हैं। तो इसको सिंपली क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है लिगेंड्स, क्लियर, सॉरी अपना कोऑर्डिनेशन नंबर। तो ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछा जाता है regarding Werner's primary and secondary valency. तो वर्नर की प्राइमरी वैलेंसी थी ऑक्सीडेशन नंबर जो कि मेटल एटम का होता है एंड वो होती है नॉन डायरेक्शनल प्रॉपर्टी। वहीं पर अगर मैं बात करता हूं इसकी सेकेंडरी वैलेंसी, तो वो होती है क्या हमारे पास में नंबर ऑफ लिगेंड्स, जो कि आपके पास में कैसे होते हैं, एक डायरेक्शनल प्रॉपर्टी होती है। तो भैया ये हो गई हमारे पास में वर्नर की थ्योरी। देन उसके बाद में यहां पर बात कर लेते हैं सीधे अब कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के अंदर। कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कुछ इस तरह से दिखाई देता है, C O N H three six C L three ये दिखाई देता है। तो इसके अंदर कौन कौन सी चीजें पाई जाती है जरा उसको डिस्कस करते हैं भैया, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। अगर मैं बात करता हूं तो इस स्क्वायर ब्रैकेट को, इस पूरे स्क्वायर ब्रैकेट को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है कोऑर्डिनेशन स्फीयर, ठीक है, क्या कहा जाता है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहा जाएगा। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूं इसकी सीओ। सीओ क्या है भाई साहब, सीओ आपके पास में एक मेटल है और जब कभी भी किसी कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर एक मेटल आता है तो इसे कहा जाता है कि भैया ये क्या है, बिल्कुल सेंटर में बैठा हुआ सेंट्रल मेटल एटम। ठीक है भाई साहब, ये क्या है आपके पास में? सेंट्रल मेटल एटम है। उसके बाद में इस कोबोल्ट के साथ में जितने भी यहां छोटे वाले ब्रैकेट में क्वांटिटी में जिस कंपाउंड को रखा जाता है इसे क्या कहा जाएगा भाई साहब? ये कहलाता है आपके पास में लिगेंड। और ये वही लिगेंड है जो कि कोऑर्डिनेशन नंबर को डिसाइड करता है कि कितने चारों तरफ से कितनों ने इसको घेर कर रखा हुआ है। ठीक है भाई साहब, ये वाली कहानी हो गई। अब इस स्क्वायर ब्रैकेट को तो कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहा गया, परंतु इस बात का भी ध्यान रखा जाए कि इस स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर, ठीक है, ये जो क्वांटिटी लिखी हुई है ये क्या करती है, या तो अगर यहां पीछे की तरफ जाएगा तो इसको क्या कहा जाता है भाई साहब, इसको कहा जाता है एनायन, और अगर आगे की तरफ जाता है तो वो केटायन कहलाता है। परंतु जो भी कुछ होगा जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर होगा तो इसको हम लोग जानते हैं आउटर स्फीयर के नाम से। ठीक है जी, तो ये ध्यान रखना, ये कोऑर्डिनेट कंपाउंड आपके पास में है, या बोला जाए जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता है वो, जहां पर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखी हुई चीज कहलाती है पूरा का पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर। मेटल एटम को कहा जाता है सेंट्रल मेटल एटम, यहां पर आता है भैया लिगेंड। और एक और अच्छी बात यहां पर आ गया है, जो ये सिक्स लिखा हुआ है, ये सिक्स क्या है भैया, ये सिक्स जो है ये है हमारे पास में कोऑर्डिनेशन नंबर। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात, बस इतनी सी चीज है। तो बस रे भाई ये कहानी होती है। और यहां पर क्या आ गया, सी एल थ्री। तो ये आपके पास में क्या होता है, coordination Compound होता है। Coordination Compound के अंदर इस चीज को जरूर याद रखना, पॉलीहेड्रन या coordination पॉलीहेड्रन। NCERT में एक बहुत छोटा सा जिक्र करके रखा हुआ है, और वो जिक्र यहां पर यह करके रखा हुआ है, जब मेटल्स और लिगेंड का जो ये रिश्ता होता है उसे किसी स्पेक्टियल अरेंजमेंट के थ्रू बताया जाए। किसके थ्रू रे भाई, स्पेक्टियल अरेंजमेंट। स्पेक्टियल अरेंजमेंट का मतलब क्या, जब इसको थ्री डायमेंशनल और टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर, जैसे ये स्क्वायर प्लेनर है, ये तो टू डी है, पर स्क्वायर पिरामिडल क्या है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर को शो करता है। तो जब कभी भी इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करके बताया जाता है टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल, तो इस तरह से जो रिप्रेजेंटेशन का तरीका होता है उसे क्या कहा जाता है, कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन कहा जाता है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। ये देखो इतने सारे लिगेंड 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 सब में जुड़ के रखे हुए हैं। बाकी अगर शेप की बात करते हो तो आपको पता ही है, अकॉर्डिंग टू their hybridisation ये ऑक्टाहेड्रल, टेट्राहेड्रल, स्क्वायर प्लेनर, फिर उसके बाद में क्या है, स्क्वायर पिरामिडल, ये कहानी होती है जिसके बारे में आगे पता चल जाएगा, टेंशन नहीं लेना। जब हम लोग आगे और इसको डिटेल में पढ़ेंगे ना तो वहां पर भी सब मैं क्लियर कर दूंगा। ठीक है रे भाई, चलो तो ये कहानी होती है। इसके बाद में अगला होता है हमारे पास में होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स और हीट्रोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स। बहुत सिंपल है, यहां पर जब कभी भी होमो और हीट्रो का जिक्र किया जाता है तो यहां पर होमो का मतलब क्या होता है, एक समान। ठीक है भाई साहब, क्या होता है, एक समान, ना कि एक सामान। और हीट्रो की बात की जाए तो हिट्रो का मतलब क्या होता है भैया, हीट्रो का मतलब होता है अलग अलग। जैसे वो गाना बना हुआ है ना, हम दोनों हैं अलग अलग, हम दोनों हैं जुदा जुदा। नहीं ज्यादा नहीं गाऊंगा वरना अभी कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगी। मुंह से गा दो ना कोई थोड़ा सा गाना तो भी कॉपीराइट स्ट्राइक दे देते हैं, पता नहीं क्या ही है यार। भाई यूट्यूब क्या कर रहे हो तुम, है छोड़ो छोड़ो। होमोलेप्टिक और हेटेरोलेप्टिक हमारे पास में दो डिफरेंट कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, जिसके अंदर अगर मैं बात करता हूं होमोलेप्टिक की तो होमोलेप्टिक में एक समान होता है, परंतु एक समान क्या होता है, तो भैया यहां पर होते हैं एक समान लिगेंड्स। ठीक है, जैसे यहां देखो कोबाल्ट के साथ में छह अमाइन ग्रुप जुड़ के रखे हुए हैं, मतलब अमोनिया जोड़ के रखे, जिसको फर्दर हम लोग अमाइन नाम से जानेंगे। वहीं पर बात करता हूं अलग अलग, अलग अलग भी क्या होंगे सर, अलग अलग भी आपके पास में होंगे लिगेंड्स। यहां देख रहे भाई, चार यहां पर अमोनिया के मॉलिक्यूल्स हैं, जबकि दो यहां पर क्लोरीन के एटम्स प्रेजेंट हैं। तो जब कभी भी आपके पास कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में अलग अलग लिगेंड हो तो वो कहलाएगा हेटेरोलिटिक, और एक जैसे हो या एक समान हो तो वो क्या कहलाएगा, होमोलिप्टिक कहलाएगा। गाड़ी आगे बढ़ाई जाए, अब बात कर लेते हैं भैया, जब लिगेंड्स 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 की बात की जा रही है तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, लिगेंड्स के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उसी के हिसाब से अगर बात की जाए क्लासिफिकेशन ऑफ लिगेंड्स, तो लिगेंड्स आपके पास में तीन तरीके से क्लासिफाइड होते हैं, जिसमें से पहला होता है classification based upon charges. Charges की बात करते हैं तो भैया एक होता है न्यूट्रल लिगेंड जिसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होगा, दूसरे होते हैं आपके पास पॉजिटिव लिगेंड्स। ध्यान रखना कि पॉजिटिव लिगेंड्स बहुत कम पाए जाते हैं, और अगर पाए भी जाते हैं तो ये आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये दो पॉजिटिव लिगेंड्स आपको दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, एक है NO पॉजिटिव और एक है आपके पास वो हाइड्रोजाइन जैसा दिखता हुआ NH2 सिंगल बॉन्ड NH2। बस डिफरेंस क्या है, एक के पास लॉन पेयर और दूसरे ने अपनी लॉन पेयर किसी को दे दी होगी, जिस वजह से इस पर क्या छा गई है, पॉजिटिविटी छा गई है। तो भाई साहब न्यूट्रल लिगेंड जीरो, कोई चार्ज नहीं, पॉजिटिव लिगेंड जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, और नेगेटिव लिगेंड वो जिनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, जैसे साइनो ग्रुप, हाइड्रोक्सी, यहां पर क्लोराइड ग्रुप हो गया या नाइट्रो ग्रुप हो गया, तो ये सारे क्या कहलाते हैं, नेगेटिव लिगेंड। तो पहली कैटेगरी होती है बेस्ड अपॉन चार्जेस। दूसरा आता है आपके पास में based upon denticity of ligands. Denticity of ligands का मतलब क्या, नंबर ऑफ डोनेशन और डोनर साइड। अब यहां पर आता है इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां से थोड़ा सा लिगेंड्स को आपको समझना है। लिगेंड्स को आपको कैसे समझना है जरा ध्यान दीजिएगा। अगर मैं जब कभी भी बात करता हूं लिगेंड्स की, ठीक है भाई साहब, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? लिगेंड्स की। तो भैया लिगेंड्स एक्चुअल में है क्या? आपको पता होगा अगर मैं अमोनिया का फॉर्मेशन करता हूं तो अमोनिया क्या होता है? इस तरह से NH3। यहां नाइट्रोजन के पास में एक लॉन पेयर रखी हुई है इलेक्ट्रॉनों की। तो अब होता क्या है कि सामने वाला जो मेटल एटम है वो बोलता है कि भाई मेरे पास में डी ऑर्बिटल क्या है, फुलफिल नहीं है, वो खाली है। वो बताऊंगा, अरे भाई टेंशन नहीं लेना, अभी आगे जो crystal field theory, valence bond theory पढ़ेंगे ना, वहां पर ये सारा कॉन्सेप्ट और डीपली समझाऊंगा मैं कि एक्चुअल में होता क्या है। परंतु छोटा सा लिगेंड्स का यहां डिस्क्रिप्शन लेकर चलो कि जब कभी भी आपके पास में एक्स्ट्रा रखे हुए लॉन पेयर्स होते हैं तो ये लॉन पेयर्स क्या होते हैं, ये लॉन पेयर्स यहां पर बोलते हैं कि भाई एक काम करो, तुम्हें अगर बॉन्ड बनाने के लिए इलेक्ट्रॉनों की जरूरत है तो मुझसे ले लो। तो जब कभी भी एक साथ लॉन पेयर्स यहां पर शेयर की जाती है किसी दूसरे एटम को, तो उसको क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है लिगेंड्स। ध्यान रखना, लिगेंड्स क्या करते हैं, ये लॉन पेयर को क्या करते हैं, सामने वाले को दे देते हैं। क्यों देते हैं, किस लिए देते हैं, वो कहानी अभी आगे आएगी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अंदर और क्रिस्टल फील्ड थ्योरी और क्रिस्टल फील्ड की जो स्प्लिटिंग एनर्जी होता है, जहां पर टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल बहुत ज्यादा समस्या क्रिएट करता है, वहां पे भी बताऊंगा। अभी लोड नहीं लेना है भाई, आ जाओ वापस टॉपिक पे। अब यहां पर बात करता है based on denticity. Based on denticity का मतलब होता है कि कितना डोनेशन दे सकते हैं। अगर आप यहां बात करते हो कि सिर्फ एक लॉन पेयर डोनेट की जा सकती है तो they are known as monodentate. ठीक है भाई साहब, क्या करते हैं, मोनोडेंटेट कहलाते हैं। जैसे यहां पर बात कर दिया अमोनिया की, भैया देखो एक ही तरफ से आप दो इलेक्ट्रॉन ले सकते हो या एक इलेक्ट्रॉन की लॉन पेयर ले सकते हो, तो इन्हें क्या कहा गया है, मोनोडेंटेट। इसमें आता है वाटर का मॉलिक्यूल, क्लोरीन और सॉरी क्लोराइड जो होगा, Cl नेगेटिव है ना तो वो क्लोराइड बन जाएगा। फिर carbonate CO3 two negative, carbon monoxide और नाइट्रिक एसिड, अरे नाइट्रिक ऑक्साइड नाइट्रिक एसिड बोल रहा हूं मैं भी। तो देखो यहां सभी के पास में क्या होता है कि सिर्फ एक एक हिस्से से जब आप इलेक्ट्रॉन की लॉन पेयर ले सकते हो तो that is known as monodentate. वहीं पर अगर दो तरफ से आप इलेक्ट्रॉन ले सकते हो तो they are known as bidentate. जिसके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पता है ये वाला है, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिगार्डिंग इट्स आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर। ठीक है, आई की बात है, आईयूपीएसी बोलो नॉमेनक्लेचर। तो वहां पर क्या हो जाएगा कि यहां पर बाइडेंटेट लिगेंड में दो डोनर साइड होती, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। इसको शॉर्ट में हम लोग एब्रीवेशन फॉर्म पे EN लिखते हैं, पूरा नाम क्या है, इथाइलिनी डाइअमाइन। जहां पर दो कार्बन यहां जुड़े हुए हैं, दो इस NH2 ग्रुप के साथ में, जिससे क्या होता है कि ये वाला नाइट्रोजन भी अपनी लॉन पेयर दे सकता है, ये वाला नाइट्रोजन भी अपनी लॉन पेयर दे सकता है। So they are known as ethylene diamine. जब दो साइड से आप क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रॉनों की लॉन पेयर ले सकते हो। सेम दूसरा वाला है हमारे पास में पीएन, जिसको प्रोपाइलिनी डायअमाइन के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद आता है ऑक्सलेट, बहुत रेयर है, कभी कभार पूछा जाता है। यहां पर देखो कि आपके पास में दो ऑक्सीजन से क्या कर रहे हो आप, यहां पर इलेक्ट्रॉन को ले रहे हो। इसके बाद में आता है ACAC नेगेटिव, जिसका नाम क्या होता है, एसिटाइल एसिटोनेट। ठीक है भाई साहब, क्या होता है, एसिटाइल एसीटोनेट। ये कहानी होती है, ये भी आईएमपी है भाई, ये भी आईएमपी है, इसमें भी कई बार पूछ लिया जाता है नॉमेनक्लेचर में इसका। अब देखो यहां पे क्या है, यहां पे दो ऑक्सीजन है जहां से इलेक्ट्रॉनों को खींचा जा सकता है। ये क्या कहलाते हैं भाई साहब, बाइडेंटेट। उसी तरह से सीक्वेंस आगे बढ़ाने पर क्या बनते हैं, ट्राइडेंटेट, जहां पर तीन डोनर साइड होगी। अब यहां पर ध्यान रखना, एक होता है डाइइन, जिसमें है डाईमिथाइलिनी ट्राइअमाइन। देखो यहां पर क्या है, दो क्या है यहां पर, ड्राई इथाइलिनी। देखो ये दो इथाइल, ये दो इथाइल, डाई इथाइलिनी हो गया। ट्राई अमाइन, तीन अमाइन ग्रुप है, एक दो तीन, तीन डोनर साइड आ गई। फिर आता है I M D A two negative. ठीक है, अब पता है वो वाला <clears throat> बाहुबली पिक्चर में वो डायलॉग सुना है, निमडा पता नहीं क्या क्या तो बोलता है, बस मेरे को उतनी लाइन याद है। ठीक है, तो ये भी कुछ उसी तरह से प्रोनाउंस हो रहा है ना, इमडा टू नेगेटिव। तो भाई साहब ये जो इमडा टू नेगेटिव है, इसका नाम होता है इमिनो डाई एसिटेट। इसके अंदर भी क्या कहानी हो जाएगी भैया, दो एसिटेट ग्रुप हैं। एसिटेट ग्रुप में क्या होता है, C H three C double O H होता है। तो आपने हाइड्रोजन इससे भी निकाल दिया और इससे भी निकाल दिया। तो यहां पर क्या होता है, वैलेंसी पे ए, दोनों के ऊपर एक एक माइनस चार्ज आ गया है, यहां से भी इलेक्ट्रॉन, यहां से भी इलेक्ट्रॉन, और इस एक अमाइन ग्रुप से भी क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रॉन को ले सकते हो। तो ये वाली कहानी है। इसमें आपके पास में ये होता है इंपॉर्टेंट, कभी कभार पूछा जाता है। इसके बाद में आता है टेट्रा, टेट्राडेंटेट, जिसके अंदर चार डोनर साइड होगी, साफ दिखाई दे रहा है एनटीए थ्री नेगेटिव। ठीक है भाई साहब, इसके अंदर अब क्या कहानी होती है भैया जी, अच्छा नाम मैंने नहीं लिख के रखा हुआ है, ठीक है, नाम लिख के नहीं लिख रखा हुआ है। उसका रीजन ये है क्योंकि एनटीए से तुम लोग के दिमाग में हमेशा घुसेगा sir national test agency, national testing agency, जो कि तुम्हारी एग्जामिनेशन लेती है CBSE की। ठीक है, तो एक काम करना, जिसको सही नाम पता है एनटीए थ्री नेगेटिव का लिखकर रखना, और कोई भी भैया वो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी नहीं लिखकर रखेगा, जो रियल नेम है एनटीए वही लिखकर रखना। ठीक है भाई साहब, इसके अंदर क्या हो जाएगा, ये आपके पास में टेट्राडेंटेट है, मतलब चार तरफ से यहां पर डोनर साइड होगी। ये देखो एक ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन, यहां बीच में यहां पर अमाइन है और आपके पास में क्या हो जाएगा, एक ये वाला ऑक्सीजन होता है। तो ये वाला ऑक्सीजन भी क्या कर सकता है, यहां पर डोनर बन सकता है। तो बस रे भाई, तो टेट्राडेंटेट में क्या हो जाएगा, चार हो जाएंगे। वहीं पर दो बहुत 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 ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ग्रुप आपके सामने आने वाले हैं। इसमें होता है सबसे ज्यादा कंफ्यूजन, एक होता है पेंटाडेंटेट और एक होता है हेक्साडेंटेट। अभी से मैं तुम लोगों को बोल दे रहा हूं इसमें होने वाला है कंफ्यूजन, क्योंकि यहां पर एक है E D T A three negative, ठीक है, और दूसरा वाला है E D T A four negative. तो जब कभी भी आप इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे आईयूपीएसी नेम में, तो वहां आएगा कंफ्यूजन कि EDTA कौन सा यूज करना है, थ्री नेगेटिव वाला या फिर फोर नेगेटिव वाला, क्योंकि दोनों का काम अलग है, नाम अलग है। एक पेंटाडेंटेट है जहां पांच डोनर साइट होती है, नाम होता है इथाइलिनी डाइअमाइन ट्राई एसिटेट। यहां पर तीन एसिटेट के ग्रुप्स जुड़े हुए होते हैं, देखो एक दो तीन, तीन एसिटेट के ग्रुप हैं। और अगर मैं बात करता हूं कि यहां पर कहां से आपने इलेक्ट्रॉनों को लेना है, तो भैया एक इलेक्ट्रॉन कौन लेगा, यहां से एक इलेक्ट्रॉन देगा ये वाला ग्रुप, एक इलेक्ट्रॉन देगा ये ऑक्सीजन, एक इलेक्ट्रॉन देता है ये, यहां पर ये एक इलेक्ट्रॉन मतलब लॉन पेयर। तो भैया इसके पास में क्या है, पांच डोनर साइट है। वहीं हेक्साडेंटेट की बात करते हैं तो नाम में क्या फर्क हुआ कि सर ट्राई एसिटेट की जगह टेट्रा एसिटेट हो गया, यहां पर चार एसिटेट ग्रुप हो गए। चार एसिटेट ग्रुप के अंदर क्या होगा, एक यहां से देगा लॉन पेयर, एक यहां से, एक यहां से आएगा, एक यहां से आएगा, एक आएगा आपके पास यहां से और लास्ट वाला आएगा यहां से। तो यहां टोटल छह डोनर साइट्स होती हैं। तो नाम ध्यान रखना, एक आपके पास में EDTA three negative है जिसमें थ्री नेगेटिव बता रहा है, याद रखने के लिए रेफरेंस के रिगार्डिंग ट्राई एसिटेट को, जबकि यहां पर चार ग्रुप होने की वजह से वो ट्राई अब टेट्रा एसिटेट बन जाता है। ठीक है भाई साहब, क्लियर हुई बात, समझ में आ गया। तो इस तरह से आपके पास में टोटल इतने सारे लिगेंड्स की कैटेगरी होती है, परंतु गाड़ी अभी भी नहीं रुकेगी। एक छोटा सा क्वेश्चन दो नंबर या एक नंबर वाले में पूछ लिया जाता है कि भाई साहब फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड्स क्या होते हैं, तो यह भी बहुत आसान है। फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड्स एक्चुअल में क्या होते हैं, जिनके अंदर डेंटिसिटी वेरिएबल होती है। डेंटिसिटी वेरिएबल होने का मतलब क्या, अभी देखो यहां पर दोनों के दोनों क्या है, SO4 2 नेगेटिव है। क्या है होता है SO4 2 नेगेटिव, सल्फेट होता है। अब इस SO4 2 नेगेटिव की कहानी यह है कि यहां पर हो सकता है कि ये बाइडेंटेट भी हो या फिर मोनोडेंटेट भी हो। तो ये बाय और मोनो जब दोनों ही सिचुएशन पे अल्टर करते रहते हैं तो इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है वेरिएबल डेंटिसिटी। नाउ अगर बात करते हैं वेरिएबल डेंटिसिटी वाले, तो ये क्या कहलाते हैं, फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड। नाम ध्यान रखना, ऑलरेडी तुम लोगों को मैं बोल दे रहा हूं, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आता है आपके पास में चिलेटिंग लिगेंड। याद करो चिलेटिंग लिगेंड की क्या कहानी होती है। चिलेटिंग लिगेंड की कहानी आपके पास में यह होती है कि ऐसे लिगेंड जो कि रिंग टाइप स्ट्रक्चर बनाते हैं। जरा इसके पहले देखें, देखो यहां पर जितने भी अगर मोनो को छोड़ दिया गया तो बाइडेंटेड में भी एक रिंग बन रही है। इसके बाद मैं बात करता हूं ट्राइडेंटेड में भी एक तरह से रिंग बन रही है। इसके अलावा टेट्राडेंटेड में भी रिंग बन रही है। इसके अलावा जो आपका पेंटा और हेक्सा था इस पे भी रिंग बन रही है। तो जितने भी ये पॉलीडेंटेड लिगेंड होते हैं जो रिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं सेंट्रल मेटल एटम के साथ में, तो उसे क्या कहा जाता है भाई साहब, उसे कहा जाता है आपके पास में चिलेटिंग लिगेंड कहा जाता है। इसके अलावा बात कर लेता हूं कि भैया चिलेटिंग लिगेंड्स में क्या होता है, ये लाइन ध्यान रखना। जितने भी पॉलीडेंटेड लिगेंड्स होते हैं, चिलेटिंग लिगेंड्स होते हैं, सिर्फ दो को छोड़कर, एक ये वाला, इसको यहां पर थोड़ा सा कर दें, एक ये वाला और एक ये वाला, इसे छोड़कर। और उससे भी सबसे इंपॉर्टेंट बात जिसके अंदर हमेशा आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये जो आपके पास में चिलेटिंग लिगेंड से बनने वाले कॉम्प्लेक्स compounds होते हैं, तो कृपया इसके अंदर इस बात का ध्यान रखा जाए कि ये ज्यादा स्टेबल होते हैं। क्यों स्टेबल होते हैं सर? क्योंकि ये रिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं। अब बात आती है कि सर ये रिंग स्ट्रक्चर एक्चुअल में बना कैसे रहे हैं। ठीक, देखो रिंग स्ट्रक्चर बना कैसे रहे, चलो फटाफट से हम वो रिंग स्ट्रक्चर भी इनका बनता हुआ देख लेते हैं। देखो होता क्या है कि आपने सपोज यहां पर बनाया सेंट्रल मेटल एटम, ठीक है, ये आया कोबाल्ट। अब इसको क्या करता है, जब सपोज हम लोगों ने भी देखा था इथाइलिनी डायमाइन जो कि बाइडेंटेड लिगेंड था, तो क्या होता है कि इथाइलिनी डायमाइन कुछ ऐसा है C H two single bond C H two, ठीक है। अब यहां पर क्या है सर, इधर भी एन एच टू है और इधर भी एन एच टू है, तो ये देखो यहां से भी डोनर, यहां से भी डोनर। फिर मैं बात कर लेता हूं यहां पे C H two C H two, ठीक है, थोड़ा सा इधर लिख दिया है मैंने, यहां पर आ जाएगा सी एच टू, फिर उसके बाद में आ जाएगा मेरे पास भाई साहब एन एच टू, एंड यहां पर भी आ जाएगा एन एच टू। इधर से ये डोनर है ऐसा, और एक और हम यहां पर बना लेते हैं जो कि मेरे पास रहेगा N H two, N H two, then यहां पर आ जाएगा सी एच टू एंड यहां आ जाएगा सी एच टू। इसको मिला दिया, इसको मिला दिया, इसको मिला दिया। अब देखो इसने क्या करा है, इस सेंट्रल मेटल एटम को चारों तरफ से घेर कर रख लिया है। अगर ये सेंट्रल मेटल एटम चारों तरफ से घेर लिया जाएगा कुछ इस तरह से, तो यहां पर आता है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको पहले भी समझाता हूं। यहां पर मैं आप लोगों को बार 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 इस चीज के ऊपर फोकस कराता हूं कि सपोज अगर ये सेंट्रल मेटल एटम आपके पास में रखा हुआ है, तो इस सिचुएशन पे कहानी आपके पास में यह हो जाएगी कि इस सेंट्रल मेटल एटम को यहां जितने भी लिगेंड्स आपस में आके घेर रहे हैं, कहां गया कहां गया, कौन सा कलर कौन सा कलर, ये वाला कलर, ठीक है भाई साहब। इसके अलावा ये, ठीक है, थोड़ा सा इसको मैं बड़ा बना दे रहा हूं जानबूझ के, और उसके बाद में एक ये वाला, ठीक है, इसको भी मैं क्या कर देता हूं, इससे फिल कर देता हूं। अब देखो भाई साहब, अरे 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 अरे, थोड़ा सा इसको मुझे छोटा करना था, ये लो जी छोटा हो गया, इसको थोड़ा सा बड़ा, इसको पास लाओ, इसको ऐसा कर दो और इसको बड़ा कर दो ऐसा, ठीक है, ये कहानी हो गई। अब देखो भाई साहब यहां पर क्या होके रखा हुआ है। अब आप खुद सोचो कि यहां एक ऐसी सिचुएशन आई है जहां पर बीच में बैठा हुआ है कौन, मेटल बैठा हुआ है। इसके बाद भैया इधर भी लिगेंड्स हैं, इधर भी लिगेंड्स हैं, इधर भी लिगेंड्स हैं। अगर ये आपके पास में ऐसे रिंग स्ट्रक्चर के बड़े-बड़े लिगेंड्स होंगे तो ये मेटल के चारों तरफ इसमें क्या कर देंगे, घेरा बना देंगे। मेटल का नेचर कैसा होता है, डोनर नेचर का। मेटल क्या बोलता है, भैया मैं तो पैसे देने वाला इंसान हूं, मैं तो क्या करता हूं, दानी इंसान हूं, खूब पैसे दूंगा। पैसे का मतलब इलेक्ट्रॉन्स। तो यहां पर सिचुएशन ये होती है कि अगर उस मेटल को चारों तरफ से घेर कर रख लिया है तो कोई बाहर वाला अगर इसके पास में आता पैसे मांगने को तो क्या इसके पास से पैसे निकलेंगे? अरे सर नहीं निकल पाएंगे। तो बस यही कारण है ना रे कि बड़े-बड़े जो ये ग्रुप्स हैं, जब इस लिगेंड को, इस मेटल को इस तरह के बड़े-बड़े से रिंग स्ट्रक्चर वाले लिगेंड घेर लेते हैं तो बाहर से कोई फॉरेन एलिमेंट नहीं आ पाता है जो इसको डिस्टर्ब कर सके। तो ऑब्वियस बात है स्टेबिलिटी क्या होगी, बढ़ती चली जाएगी। इसी वजह से लाइन लिखा हुआ है, इसका बहुत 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 ही ज्यादा उपयोग किया जाता है इन MCQ या फिर जितने भी आपके पास में जो भी आ, केस स्टडी वाले क्वेश्चन हुए या फिर जहां पर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा उन क्वेश्चंस के अंदर। ठीक है जी, चलिए बात करते हैं मतलब कंपैरिजन वाले क्वेश्चंस के ऊपर। ये वाला हो गया कहानी, ये हो गया। अब बात कर लेते हैं भैया अगले टाइप के लिगेंड्स की, जो कि होते हैं हमारे पास में एम्बिडेंटेंट लिगेंड। एम्बिडेंटेंट लिगेंड के अंदर ऐसे लिगेंड आते हैं जहां पर दो डोनर साइट प्रेजेंट होती है। जैसे आपको पता ही है, पहले वाले ग्रुप की बात करते हैं तो देखो इस ग्रुप में क्या होता है, ऑक्सीजन से भी आप इलेक्ट्रॉन ले सकते हो और नाइट्रोजन से भी इलेक्ट्रॉन की लोन पेयर ले सकते हो। तो एम्बिडेंटेंट वो होते हैं जहां पर दो डोनर साइट प्रेजेंट होती है और एक टाइम पर काम सिर्फ एक करती है। वरना क्या होगा, यहां पर यह डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा कि बोले सर बाइडेंटेंट में भी तो दो डोनर साइड्स होती हैं, तो इसमें और उसमें क्या फर्क है? तो भैया एम्बिडेंटेंट और बाइडेंटेंट में सिर्फ इतना सा यहां फर्क निकल कर आता है कि जहां पर बाइडेंटेंट एक ही समय पे दोनों के दोनों ही डोनर साइड्स को यूज कर सकता है, वहीं एम्बिडेंटेंट क्या करता है, एक ही डोनर साइड को यूज कर सकता है। ठीक है, स्लाइड बनाते टाइम पर यहाँ एक एक मेरे कई बार लिखने में गलती हो जाती है, तो फिर लोग बोलेंगे कि सर को स्पेलिंग नहीं आती। वैसे ही मेरे मेरी जान यहाँ पर खा के रखा जाता है कि बोले सर इंग्लिश में ऐसा है, इंग्लिश में वैसा। अरे ठीक है भैया, हम Chemistry पढ़ रहे हैं, इंग्लिश थोड़ी ना पढ़ रहे हैं। ठीक है जी, चलिए भाई साहब आगे बढ़ते हैं। तो कहानी हमारे पास में बहुत सिंपल सी है कि आपके पास में जब कभी भी दो डोनर साइट प्रेजेंट होगी परंतु एक समय पर सिर्फ एक ही डोनेट करेगा, that is known as ambidentate. तो भैया ये भी एम्बिडेंटेंट साइनो ग्रुप है या जिसको साइनाइड के नाम से जानते हो, जब कार्बन देता है तो साइनाइड और नाइट्रोजन देता है तो आइसोसाइनाइड। उसी तरह से आपके पास इसमें देखा जाए तो तीन डोनर साइट प्रेजेंट है, नाइट्रोजन, सल्फर एंड ऑक्सीजन। तो इस तरह के लिगेंड्स को क्या कहा जाता है, एम्बिडेंटेंट लिगेंड्स कहा जाता है। ध्यान रखना इस बात को कि एक बार में सिर्फ एक ही देगा, होंगे तीन पर देगा एक। ठीक है जी, चलिए गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। चले जा भाई आगे, काहे रुक गए। फिर उसके बाद में आता है थर्ड वाला पॉइंट, जिसके अंदर आपको यह बताया जाता है based upon bonding interaction between ligand central metal atom. ठीक है, बॉन्डिंग के अकॉर्डिंग। अब देखो यहां पर क्लासिकल या सिंपल डोनर, क्लासिकल या सिंपल डोनर क्या सर, बहुत सिंपल है। कितना सिंपल है सर, क्लासिकल या डोनर बोलते हैं कि एक काम करो, एक लोन पेयर हमसे ले लो। ये क्या कर देते हैं, सिंपली एक लोन पेयर डोनेट कर देते, बस। इनको दुनिया जहान से कोई मतलब नहीं, मोनोडेंटेट, बाय, फाई, ट्राई, टेट्रा, फलाना ठिकाना कोई मतलब नहीं, एक सिंपल सा इलेक्ट्रॉन ले लो। ठीक है, दूसरा आपके पास में, ए, दूसरा बोल रहा हूं, इसके अंदर क्या आता है आपके पास में O2 negative, OH negative, F negative, ये वाली सिचुएशन होती है। अब इसके बाद में आता है भैया अगली कहानी। अगली कहानी आती है मेरे पास में नॉन क्लासिकल या फिर पाई एसिड या फिर पाई एक्सेप्टर। अब इसके अंदर क्या घटना होती है, यहां पर ये डोनर भी होते हैं साथ ही साथ में एक्सेप्टर भी होते हैं। ध्यान रखना क्या होते हैं भैया, यहां पे ये डोनर भी होते हैं और साथ ही साथ में एक्सेप्टर भी होते हैं। क्यों, चलो समझते हैं भैया। डोनर और एक्सेप्टर दोनों एक साथ में होना, सर ये तो कुछ नई चीज निकल कर आई है। तो भैया नई चीज यहां पर कुछ भी नहीं है, एक छोटी सी सिचुएशन है जिस सिचुएशन को हम लोगों को समझना रहेगा। डोनर या एक्सेप्टर की यहां पर जो कहानी चलती है वो चलती है बिकॉज ऑफ पाई बॉन्ड्स। ठीक है, किसकी वजह से, पाई बॉन्ड। जैसे आप यहां पर देख रहे हो, यहां पर क्या होता है, पाई बॉन्ड होते हैं। पाई बॉन्ड की शिफ्टिंग जब होती है तो उस शिफ्टिंग को कहा जाता है कि ये बनाते हैं बैक बॉन्डिंग। ठीक है भाई साहब, पता है ना क्लास इलेवेंथ का कॉन्सेप्ट था, क्या होता है बैक बॉन्डिंग। पाई बॉन्ड्स क्या करते हैं, इस तरह से बैक बॉन्डिंग को भी परफॉर्म करते हैं, जिसको हम लोगों ने छोटे में उस नाम से भी जान के रखा था, क्या नाम था रे एक वो आ, बनाना बॉन्डिंग के नाम से भी जाना था। ठीक है, अब देखो यहां पर परफॉर्म हो रही है बैक बॉन्डिंग। ठीक, अब यहां पर थोड़ा सा आपको एक छोटा सा पॉइंट ध्यान देना है कि ये जो यहां बैक बॉन्डिंग परफॉर्म होती है ना, तो इसको कई बार इस तरह से नहीं लिखते हुए क्या लिखा जाता है, सिनर्जिक इफेक्ट लिखा जाता है। ठीक है भाई साहब, इस बात का ध्यान दिया जाए, इसे लिखा जाता है यहां पर सिनर्जिक इफेक्ट, और इस सिनर्जिक इफेक्ट की वजह से यहां पर जो बॉन्डिंग क्रिएट होती है उसको कहा जाता है सिनर्जिक बॉन्डिंग। ठीक है भाई जी, क्या लिखा हुआ है, सिनर्जिक बॉन्डिंग। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी होती है। इस बात का ध्यान रखना कि आपके पास में जितने भी नॉन क्लासिकल या फिर जो पाई एसिड या पाई बॉन्ड वाले रहते हैं तो वो इस तरह का कुछ इफेक्ट शो करते हैं। तो बैक बॉन्डिंग या पाई बॉन्डिंग की वजह से सिनर्जिक इफेक्ट क्रिएट करते हैं, जिससे सिनर्जिक बॉन्डिंग होती है। और इस तरह के पाई बॉन्डिंग की वजह से क्या होता है कि ये थोड़े स्ट्रॉन्ग लिगेंड की कैटेगरी में आ जाते हैं, जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड हमें मालूम ही है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करता है, जब स्ट्रॉन्ग लिगेंड की कैटेगरी में आता है तो वो डी ऑर्बिटल को पुश भी करता है। ठीक है, अभी वो भी आगे आएगा रे भाई, है वो भी आगे आएगा जब हम लोग इसके बॉन्डिंग की थ्योरी में आएंगे, वीबीटी, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, सारी कहानी पर आएंगे। चलिए जी, अब जरा देख लेते हैं हुआ क्या है। अगर मैं बात करता हूं तो मेटल के अंदर क्या होता है, D orbital double dumbbell shape. वहीं पर कार्बन और इस ऑक्सीजन की बात करते हैं, इन कार्बन मोनोऑक्साइड, तो यहां पर क्या होते हैं, यहां पर होते हैं आपके पास पी ऑर्बिटल जो कि डंबल शेप में होते हैं। तो पी ऑर्बिटल जो कि डंबल शेप में होते हैं, यहां पर इस तरह से क्या करते हैं, ओवरलैपिंग, जिससे यहां और यहां पर पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है। और कार्बन ने ऑलरेडी जो मेटल्स को अपने यहां लोन पेयर के इलेक्ट्रॉन देके रखे हुए हैं, तो उस कंडीशन पे बाकी चीजें तो चल ही रही है। सो फॉर that reason आप यहां पर देखोगे कि ये जो कार्बन है इस मेटल के साथ में बना रहा है एक सिंगल बॉन्ड यानी सिग्मा और एक पाई बॉन्ड। तो देखो ये एक सिंगल बॉन्ड सिग्मा बन रहा है और एक यहां पर पाई बॉन्ड बन रहा है जो कि आपके साइड वाइज ओवरलैपिंग से बना हुआ है। ठीक है भैया जी, क्लियर हो गई बात। चलो गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। नाउ इसके बाद में एक बहुत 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 ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है जिसको कहा जाता है ई ए एन, जिसका मतलब होता है आपके पास में इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। अब ये जो आपके पास में इफेक्टिव एटॉमिक नंबर होता है, इसके रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट ये पूछा जाता है, compounds दिए जाएंगे और बोला जाएगा कि भैया इसका effective atomic number find out करके बताओ। तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर क्या होता है, number of electrons available around the central metal atom.
Within a complex including the electrons accepted from ligands. अब देखो क्या मतलब हुआ सर, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर ये बोलता है कि कोई भी जो आपके पास में मेटल प्रेजेंट है वो एक्चुअल में कितने लिगेंड्स को आसपास घेर कर रख सकता है। एक सिंपल भाषा में बोला जाए तो ये मतलब होता है number of electrons available around the central metal atom. अब देखो यहां पर उसको इलेक्ट्रॉन से और सिंप्लीफाई कर दिया, क्यों? क्योंकि लिगेंड्स जब उसे घेरेंगे तो वो क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स ही तो देंगे। Within a complex including the electron accepted from ligands, जो अभी बात करके रखी थी वो। परंतु हमारे काम की चीज क्या है सर, हमारे जो सबसे काम की चीज है ना, वो काम की चीज है सर ये वाला फॉर्मूला। इस फॉर्मूले को ध्यान देना रे भाई, ये वाला फॉर्मूला होने वाला है हमारे पास में बहुत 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 ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, जिसके रिगार्डिंग आपको पूछा जाएगा कि सर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर क्या होता है, Z माइनस। अब बात कर लेते हैं सर ये Z क्या होता है, तो सर Z यहां पर होता है एटॉमिक नंबर, ठीक है जी। क्या होता है, Z होता है हमारे पास atomic number, atomic number minus oxidation number of central metal atom with sign. Central metal atom with sign मतलब क्या, अगर आपके पास में डोनर वाली स्टेट में है तो प्लस और एक्सेप्टर वाली स्टेट में है तो माइनस। जनरली डोनर वाली स्टेट में ही होता है तो क्या होगा, प्लस का साइन ही आएगा। फिर आएगा आपके पास number of electrons collected from ligand, जो भी आपके पास में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो आपने लिगेंड से कलेक्ट करके रखे हैं। जब भी बात करते हैं मोनोडेंटेट की तो वो क्या करता है, एक बार में एक लॉन पेयर देता है, मतलब दो इलेक्ट्रॉन देगा। इतनी बात समझ में आई? अगर इतनी बात समझ में आई तो फटाफट से क्वेश्चन को हम लोग यहां पर सॉल्व करके देख लेते हैं, एक एग्जांपल के थ्रू इसे हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है भाई साहब, जरा कलर का सिलेक्शन कर लें, थोड़ा सा अच्छा कलर ले लें। क्या ले लेते हैं यहां पर बताओ, ऑरेंज कलर टाइप का ही ले लेते हैं यहां पर, ठीक है, यही कलर ले लेते हैं, बढ़िया है। यहां पर जरा देखना C R C O six, ये वाली कहानी दे के रखी हुई है। अब देखो भाई साहब यहां पर सिचुएशन क्या होती है। अच्छा यहां एक चीज, साइनो ग्रुप था ना कि सीओ ग्रुप था मेरे पास में, सीओ, अच्छा जी मुझे लगा ही था, मैं देख रहा था ना तो मुझे वही लग रहा था, इसमें ना माइनस का साइन एक आगे लग गया, तो साइनो ग्रुप और सीओ तो क्या होता है हमारे पास में न्यूट्रल रहता है, है ना। अच्छा हुआ देख लिया मैंने, लिखते टाइम पे वो आगे पीछे हो गया था, कोई समस्या नहीं, ठीक है। अब चलो वापस आ जाओ, यहां पर आपके पास C R C O six दे के रखा हुआ है। सबसे पहले बात कर लेते हैं एटॉमिक नंबर की। तो भाई साहब एटॉमिक नंबर की जब कभी भी बात की जाए तो क्रोमियम, निकल, वैनेडियम तीनों के तीनों क्या होते हैं आपके पास में थ्री डी सीरीज में पाए जाते हैं। तो क्रोमियम का कितना होता है रे भाई साहब, क्या रहता है आपके पास में, मैग्नीज होता है ट्वेंटी फाइव, फिर आ, क्या था क्या था क्या था क्या था अरे क्रोमियम है यार, मैं क्या अकेला पागल हो रहा हूँ, क्रोमियम है, क्रोमियम का तो 29 होता है, तो क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है 29, अगर आप लोग को याद हो, ठीक है। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 29 होता है। इसके बाद में आपके पास में एर, मैं भी क्या पागल हो रहा हूं यार, 29 कहां से होता है, 24 होता है, ठीक है। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर 24, उसके बाद में मैंगनीज आ जाता है, तो क्रोमियम का एटॉमिक नंबर हो गया 24 minus oxidation number carbon monoxide का। तो भैया एक, sorry, oxidation number central metal atom का। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, ये जो आपके पास में कार्बन मोनोऑक्साइड होता है ये एक न्यूट्रल लिगेंड होता है, तो इसके ऊपर क्या आना चाहिए, जीरो। अमाइन जो होता है ये भी आपके पास एक न्यूट्रल लिगेंड होता है, जीरो। कार्बन मोनोऑक्साइड दोबारा आया है तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आया आपके पास में क्रोमियम। अब यहां थोड़ा सा ऑक्सीडेशन नंबर को फाइंड आउट करने का तरीका देखो। क्रोमियम की अगर मैं बात करता हूं, इसका ऑक्सीडेशन नंबर चाहिए, सर मुझे नहीं पता, तो क्या लिख दिया है मैंने, एक्स लिख दिया है। इसके बाद में कार्बन मोनोऑक्साइड का क्या होता है, जीरो। और अगर मैं बात करता हूं इस पूरे मॉलिक्यूल के ऊपर ओवरऑल चार्ज कितना है, सर कुछ भी नहीं है, न पॉजिटिव है न नेगेटिव है। तो इस बिहाफ पर अगर मैं ऑक्सीडेशन नंबर निकालता हूं तो कैसे निकल कर आएगा रे भाई मेरे, यहां पर ऑक्सीडेशन नंबर कुछ ऐसा निकल कर आएगा। क्रोमियम के लिए हो जाएगा मेरे पास में एक्स, क्रोमियम के लिए हो गया मेरे पास में X plus six into zero which is equal to zero. तो भैया जो आपके पास क्रोमियम था इसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो गया है, जीरो हो चुका है। नाउ इस वाले की बात कर लेते हैं, तो आपके पास में क्या आ जाएगा, निकल आ जाएगा। निकल का एटॉमिक नंबर कितना होता है भैया, 28, तो भैया 28 लिख देंगे। इसके बाद में बात कर लेते हैं निकल के लिए, मुझे नहीं पता कितना है तो इसको क्या मान लिया मैंने, एक्स डैश मान लिया। तो इसके रिगार्डिंग अगर वैल्यू फाइंड आउट करता हूं, X dash plus six into zero which is equal to, इसके ऊपर कितना है, चार्ज प्लस टू। तो यहां पर जो आपके पास में निकल है उसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना आ जाएगा, प्लस टू आ जाएगा। लास्ट में बात कर लेते हैं वेनेडियम की, तो वेनेडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 23। अगर मैं इस पे देखता हूं वेनेडियम पे, तो इसको क्या नाम दे देता हूं सर, वेनेडियम को एक्स डबल डैश नाम दे देता हूं। तो जब इस वेनेडियम को सॉल्व करूंगा तो एक्स डबल डैश प्लस यहां पर क्या आ जाएगा मेरे पास में, कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए zero into six, overall charge कितना है इसके ऊपर, माइनस वन। तो आपके पास में एक्स डबल डैश कितना आ जाएगा, ऑक्सीडेशन नंबर यहां पे माइनस वन आ जाएगा। ठीक है भैया जी, क्लियर हुई बात, समझ में आया कि किस तरह से कहानी चल रही है। और भाई साहब अगर इस तरह से कहानी चलती है तो इस तरह से कहानी चलते टाइम पे जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहां पर अब क्या होगा सर, आसान सा है ये वाला काम।
सबसे पहले क्या लिखा है आपने, एटॉमिक नंबर। ऑक्सीडेशन नंबर की बात करता हूं, एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आई है मेरे पास में जीरो, तो ये लिख दिया मैंने plus number of electron, electrons collected from ligand. देखो क्या लिगेंड है, कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड कैसा है, मोनोडेंटेट, एक इलेक्ट्रॉन की लोन पेयर देता है। कितने हैं यहां पर, छह, तो इस वजह से क्या आना चाहिए, सिक्स इंटू टू आना चाहिए। एक लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन देता है और ऐसे छह हैं तो सिक्स इंटू टू आएगा। सेकंड वाले की बात कर लेते हैं तो एटॉमिक नंबर कितना निकल कर आता है, ट्वेंटी एट माइनस इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना निकल कर आ रहा था अरे भैया, प्लस टू, तो यहां पे लिख दिया मैंने टू प्लस कितने हैं यहां पर, छह हैं, तो अगेन क्या आ जाएगा, सिक्स इंटू टू आ जाएगा। वहीं वेनेडियम की बात करता हूं तो वेनेडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, ट्वेंटी थ्री माइनस कार्बन मोनोऑक्साइड और सिक्स है, परंतु यहां पर माइनस का साइन है, तो यहां पर जो इसका ऑक्सीडेशन नंबर आ रहा था वो कितना आ रहा था रे भाई, माइनस का वन आ रहा था। प्लस कितने हैं, सिक्स इंटू टू। अब बस कुछ नहीं करना है, इस वैल्यू को कर देना है सॉल्व, आपके पास में आंसर आ जाएगा। तो देखो भाई साहब इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना आ जाएगा, छह दूनी बारह, चौबीस में से बारह, ए, छह दूनी बारह, चौबीस और बारह कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स। तो इसका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कितना आ गया है, थर्टी सिक्स आ गया। नाउ इस वाले पे बात कर लेते हैं, छह दूनी बारह, बारह में से दो गए, बच गए दस, दस प्लस ट्वेंटी एट कितना हो जाएगा भाई साहब हमारे पास में थर्टी एट हो जाएगा। नाउ माइनस माइनस यहां पर होने वाला है प्लस, इसके बाद में अगर आप सॉल्व करते हो तो 23 प्लस वन कितना हो जाएगा, 24। 24 में अगर आप 12 को ऐड कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 36। तो ये हो गया इसका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। क्लियर हुई बात, इजी है। आपके पास में तीन यहां पर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड देके रखे हुए थे, इनका इफेक्टिव नंबर निकला 36, 38 एंड 36। क्लियर हो गया। बार बार बोल रहा हूं, इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, डायरेक्ट एक दो मार्क का क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें हो सकता है दो पार्ट बना दिए जाएं, ए एंड बी, उसमें पूछ लिया जाए बताओ इफेक्टिव एटॉमिक नंबर क्या होता है। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी है। नाउ गाड़ी आगे बढ़ाते हैं तो भैया गाड़ी आगे हमारे पास जाएगी अब नॉमेनक्लेचर के अंदर। नॉमेनक्लेचर के अंदर अगर आप इसका नाम रखते हो तो भाई साहब देखो ऐसे तो रूल्स बहुत सारे होते हैं, जब डिटेल वीडियो पढ़ाऊंगा तो उसके अंदर मैं प्रॉपर एक एक बात को समझा के रखूंगा कि भैया शुरुआत एक्चुअल में कहां से करनी है। परंतु यहां पर है हमारे पास में वन शॉट, सो क्या करेंगे थोड़ा सा जल्दी इसको मैं बढ़ाऊंगा, बट हाँ आपको इजीली क्लियर हो जाएगा। देखो भैया नाम कैसे रखा जाता है। जब कभी भी नाम रखने की बात की जाती है तो ध्यान रखना सबसे पहले आपका चेक किया जाता है कि कैटायन है या एनायन है। अभी आपने देखा कि भाई साहब ये जो मेरा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है या जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है वो कैटायनिक है, जबकि जो आउटर स्फीयर है वो कैसा है, एनायनिक है। तो अब नाम रखना है। नाम रखते टाइम पर सबसे पहले लिगेंड की क्वांटिटी देखी जाती है। लिगेंड क्या है सर? ये जो NH3 है ये लिगेंड है। ये क्या है सर? सर ये है सेंट्रल मेटल एटम है। और इसके बाद में क्या है सर, ये आउटर स्फीयर है जो कि एनायनिक नेचर का है। नाम रखते टाइम पर सबसे पहले लिगेंड की क्वांटिटी देखो, लिगेंड कितने हैं, छह हैं, तो छह के लिए क्या होता है हमारे पास में, छह के लिए होता है हेक्सा, तो आपने क्या लिख दिया, हेक्सा। इसके बाद में जो अमोनिया ग्रुप होता है इसे कहा जाता है अमाइन, तो यहां पर इसका नाम क्या हो जाएगा, अमाइन, ये हो जाएगा। इसके बाद में हमने आगे देखा भैया हेक्सा हो गया, अमाइन हो गया। अब बात करते हैं यहां पर सेंट्रल मेटल एटम की। तो भैया लिगेंड का नाम, उसकी क्वांटिटी रखने के बाद सेंट्रल मेटल एटम आएगा जिसका नाम क्या है, कोबाल्ट। तो यहां पर लिख दिया मैंने कोबाल्ट। कोबाल्ट के बाद में जैसी सेंट्रल मेटल एटम रख देते हो तो इसके बाद में आता है इसका ऑक्सीडेशन नंबर। तो भाई साहब ऑक्सीडेशन नंबर को रखा जाता है इस ब्रैकेट के अंदर, स्मॉल ब्रैकेट के अंदर। और ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालते हैं, निकालना सिखाया था ना रे भाई, कैसे निकालते हैं ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का तरीका आप लोग को मैंने ये सिखाया था कि सपोज अगर यहां पे ये x है तो क्या मिल जाएगा, x plus six into zero which is equal to minus का थ्री। ठीक है भाई, माइनस का थ्री कहां से रे, <coughs> प्लस का थ्री, ये निकल कर आएगा। क्यों सर, ऑब्वियस बात है, अमोनिया न्यूट्रल लिगेंड होता है तो इस वजह से ये क्या करेगा, जीरो है। क्लोरीन को जब तोड़ोगे तो थ्री सी एल नेगेटिव निकलेगा, इसके ऊपर क्या बन जाएगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर पे प्लस थ्री चार्ज बन जाएगा। तो इसका आंसर कितना आएगा रे भाई, इसका जो आंसर है x is equal to आ जाएगा प्लस का थ्री। अगर यहां पर थ्री वैल्यू आई है तो इस थ्री को रोमन लेटर्स में लिखा जाता है तीन डंडियां खींचकर, तो ये क्या बन गया, हेक्सा अमाइन कोबोल्ट। और इसके बाद में क्या है, तीन क्लोरीन है, और क्लोरीन कहां पर है, एनायन की जगह पर है। याद करना एक छोटा सा पॉइंट, जब कभी भी नमक का नाम लिखा जाता है तो नमक का नाम क्या लिखा जाता है, NaCl को कहा जाता है सोडियम क्लोराइड। क्या कहा जाता है, सोडियम क्लोराइड। तो इस बात पे जरा फोकस करना है भैया कि यहां पे जो क्लोरीन है वो एनायनिक ग्रुप पे है, और अगर कोई भी चीज एनायनिक ग्रुप पे आती है तो एनायनिक ग्रुप पे उसे क्या कहा जाता है, एनायनिक ग्रुप पे उसे कहा जाएगा क्लोराइड। तो इस वजह से इसका नाम क्या हो जाएगा, हेक्सा अमाइन कोबाल्ट थ्री क्लोराइड। ठीक है, इतना सिंपल सा काम। नाउ अगले वाले पर फटाफट फुर्ती से बढ़ जाते हैं। यहां पर आ जाएगा आपके पास में एक्स डबल एक्स, ठीक है, अरे डबल एक्स नहीं रे, एक्स डबल डैश, ठीक है, गंदी गंदी बातें नहीं करना। एक्स डबल डैश यहां पर आ जाएगा। इसके लिए हमने ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है। तो ऑक्सीडेशन नंबर निकालते टाइम पर हम लोगों ने यहां पर यह देखा कि भाई साहब ये है एक्स डबल डैश, इसके बाद में हम बात करते हैं प्लस फाइव इंटू जीरो किसके लिए? अमोनिया के लिए। और अमोनिया या अमाइन ग्रुप जिसको आप बोलते हो, एक क्लोरीन है, तो इस क्लोरीन के लिए क्या आ जाएगा आपके पास में? वन इंटू क्लोरीन हमेशा क्या करता है रे भाई? माइनस वन, तो ध्यान रखना क्लोरीन हमेशा माइनस वन होता है। इक्वल टू क्या आ जाएगा रे भाई? इक्वल जीरो नहीं आएगा, कितना आ रहा है हमारे पास में? प्लस टू आ रहा है। ये वाली कहानी होती है। अब इसके बाद में अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो भैया ऑक्सीडेशन नंबर क्या निकल रहा है? <coughs> एक्स डबल डैश माइनस का वन उधर गया तो क्या आ जाएगा हमारे पास में? प्लस का थ्री आ जाएगा। अब देखो यहां पर क्या समस्या है, हम लोगों ने यहां पर सबसे पहले जब लिगेंड्स की बात करें, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की बात कर रहे थे, तो दो तरह के कॉम्प्लेक्स कंपाउंड देखे थे, एक होमो वाले एक हिट्रो वाले। तो एक होमोलेप्टिक थे, एक हिट्रोलेप्टिक। अगर इस वाले की बात करता हूं तो यह कैसा है? होमोलेप्टिक है क्योंकि इसके अंदर छह लिगेंड एक जैसे हैं, परंतु यहां यह हिट्रोलेप्टिक है क्योंकि पांच लिगेंड तो अमोनिया के हैं और एक वहां पर कौन बैठा हुआ है? क्लोरीन। तो नाम रखते टाइम पर क्या करा जाएगा? अल्फाबेटिकली लिगेंड को रखा जाएगा। ए पहले आता है या सी? बोलिए भाई साहब, ए पहले आता है या सी? तो ए और सी में से पहले कौन आता है? पहले आता है आपके पास में ए। कितने हैं भैया अमाइन यहां पे? पांच हैं, तो पांच के लिए क्या आ जाएगा आपके पास में? पेंटा अमाइन। ठीक है, अभी शांति रखो, ठीक है, अभी जरा शांति रखो, मैं थोड़ी सीधी सी कर लूं इसमें स्पेलिंग, पेंटा अमाइन। ठीक है, अभी ये लिख दिया पेंटामाइन। नाउ अब समझो, पेंटा अमाइन के बाद में क्या है? क्लोराइड। ठीक है, पेंटामाइन के बाद क्या है? क्लोराइड है। क्लोराइड को यहां पे लिखा जाएगा C H L O R I D O, chlorido. ठीक है, उसके बाद में क्या आ जाएगा सर? इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी। ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ रही है? प्लस थ्री। तो रोमन नंबर में अई, कैसे अभी, तो क्लोराइडो के बाद में क्या आ जाएगा भैया? कोबाल्ट आ जाएगा। तो यहां पर लिख दिया मैंने कोबाल्ट, और उसके बाद आ जाएगी इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। और ध्यान रखना कि ये एक्चुअल में एक आयन है, ये यहां पर एक पूरा कंपाउंड नहीं है। तो स्पेसिफिकली टू पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से यहां पर आगे मैं क्या लिख दूंगा कि सर ये क्या है? एक आयन है। फिर उस तरह से बात करता हूं अगले वाले कंपाउंड की, तो अगले वाले कंपाउंड में तो मेरा दिमाग ही खराब हो जाएगा। क्यों दिमाग खराब हो जाएगा सर? ये तो इतना हेट्रोलिप्टिक है <coughs> कि यहां पर सर ये भी लिगेंड है, ये भी लिगेंड है, ये भी लिगेंड है, और यहां पर ये भी लिगेंड है। यहां पर तो सर चार अलग-अलग टाइप के लिगेंड्स को जोड़ के रखा हुआ है। तो अब सर इसका नाम क्या रखा जाए? तो कोई टेंशन नहीं रे, रख लेते हैं, इजी है। देखो हर बार जब भी लिगेंड्स का नाम रखोगे तो क्या करना है, आपको अल्फाबेट्स को चेक करना है। अल्फाबेटिकली सबसे पहले कौन आएगा? अमाइन।
फिर कौन आएगा रे भाई? फिर आएगा क्लोराइड, फिर आएगा साइनाइड, फिर लास्ट में क्या आ जाएगा आपका नाइट्रो ग्रुप आ जाएगा। ठीक है, चलो देख लेते हैं। यहां पे नाम रखा गया, कितने हमारे पास में अमाइन है? तीन अमाइन है। तो इसका नाम कहां से चालू हो जाएगा? नाम चालू हो जाएगा मेरे पास में ट्राई अमाइन। ठीक है, ये रे A double M I N E triamine, यहां पर इसका शुरुआत पे नाम हो जाएगा। तीन अमाइन है, उसके बाद क्लोराइड आएगा, परंतु यहां पर क्लोराइड की जगह आएगा क्लोराइडो, ठीक है, साइनाइड की जगह आएगा साइनो, और नाइट्रो की जगह क्या आएगा? नाइट्रो की जगह नाइट्रो ही आएगा। तो यहां पर आया आपके पास में नाइट्रो। <coughs> फिर आती है भैया इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट की बारी। अगर मैं बात कर लेता हूं कि सर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट का क्या खेल चल रहा है, जरा बताइए। तो भाई साहब यहां पर देखते हैं कि भैया ऑक्सीडेशन स्टेट का क्या खेल चला है। ऑक्सीडेशन स्टेट पर मैं इसको इस बार कलर चेंज करके कुछ नाम अलग दे देता हूं। ठीक है, क्या दे दें? एक्स ट्रिपल डैश दे देते हैं। तो भाई साहब जब आप यहां पर एक्स ट्रिपल डैश की वैल्यू निकालोगे तो प्लस में क्या है, पहला क्लोरीन है, क्लोरीन के ऊपर चार्ज कैसा होता है, माइनस वन। साइनाइड ग्रुप की बात की जाए इसके ऊपर भी चार्ज कैसा होता है, माइनस वन। नाइट्रो ग्रुप की बात की जाए चार्ज होता है माइनस वन। वहीं पर अगर अमाइन ग्रुप की बात की जाए तो इस पर होता है charge zero. Minus one minus one minus one. Solve करने पर आपके पास में जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो कितनी आ गई रे भाई, प्लस थ्री आ चुकी है। तो यहां पर भी क्या करा जाएगा, रोमन लेटर पे लिखा जाएगा प्लस थ्री। और देखो भाई साहब यहां पर आयन लिखने की जरूरत नहीं है। और र, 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 फिर वही गलती बताओ, यही होता है थोड़ा सा जल्दबाजी में काम कर दो तो। गलती क्या कर रहा था मैं, मैंने सर सब तो लिख दिया परंतु जो मेटल एटम है उसका नाम तो लिखा ही नहीं है। नाइट्रो के बाद में क्या आ जाएगा आपके पास में, नाइट्रो के बाद आ जाएगा कोबोल्ट, और कोबोल्ट के बाद में क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, जो कि इसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन नंबर होता है। ठीक है, ये रख दिया। अब आती है समस्या। कहां से समस्या, देखो सर समस्या ये है कि चलो अमाइन तो आप सही बता रहे हो, क्लोराइडो का क्या सर, सीएन नेगेटिव तो साइनाइड होता है, यह क्या हो रहा भाई, हाँ, ये हुआ ना साइनो। सर ये क्या हो गया, ट्राई अमाइन तो सब सही चल रहा था, क्लोराइडो साइनो नाइट्रो, चलो नाइट्रो तो नाइट्रो ही बोलते हैं, सर ये क्या हुआ, इसका क्या लफड़ा रहता है। तो भाई साहब यहां पर आता है अब आईयूपीएसी वाला मैटर। क्या आईयूपीएसी वाला मैटर होता है, लिगेंड्स के रिगार्डिंग स्पेशली वो चेक करना है। एक बार वो अगर आपको क्लियर हो जाएगा तो इनका नाम रखना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। अब देखो क्या होता है लफड़ा, जरा देखते हैं। यहां पर जब कभी भी आप केटायनिक लिगेंड, जब कभी भी नाम रखते हो तो नाम रखते टाइम पर पहले क्या आते हैं सर? अगर केटायन प्रेजेंट हो तो पहले केटायन को लिख दो, कोई इशू नहीं है। केटायन अगर प्रेजेंट होंगे तो केटायन को लिख दो। इसके अलावा उसके बाद में क्या नाम आता है आईयूपीएसी में सर? उसके बाद में नाम आता है कि आप लिखते हो लिगेंड्स का नाम, लिगेंड्स के बाद में लिखते हो जो भी कोई सेंटर मेटल एटम होता है वो, ऑक्सीडेशन नंबर किसके अंदर आ जाएगा आपके पास रोमन नंबर पे, और उसके बाद क्या होता है एनायन। परंतु इंपॉर्टेंट बात यह है, या तो आपके पास में केटायन होगा अलग से आउटर स्फीयर में तो वो केटायन भर रहेगा, अगर एनायन है आउटर स्फीयर में तो एनायन भर रहेगा। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि आपके पास एक ही साथ coordination स्फीयर के बाहर मौजूद आयोनाइजेशन स्फीयर में केटायन भी आ जाए एनायन भी आ जाए, दोनों एक साथ आ जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्या कहानी होगी यहां पर? सीधी सी कहानी है, या तो केटायन रहेगा आउटर स्फीयर में या फिर एनायन रहेगा। और अगर ये गाड़ी होती है तो भैया लफड़ा किसका था सर? लफड़ा था लिगेंड का। लिगेंड के लफड़े यहां पर यह निकल कर आते थे कि भैया जो लिगेंड आपके पास में है तो अगर आपके पास में NH3 होता है तो ये तो अमाइन है, परंतु क्वांटिटी डबल कर दी तो क्या हो गया, डाई अमाइन हो गया है। वहीं बात करता हूं भाई कि मिथाइल दो है, एमी क्या मतलब क्या होता है मिथाइल, दो मिथाइल और एक अमाइन है, तो क्या समस्या, दो के लिए क्या लिखते हैं डाई, तो डाई मिथाइल अमाइन लिख दिया। बहुत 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 ही सिंपल। परंतु अगर सारी चीजें इतनी आसान हो जाए तो फिर भैया दुनिया में बचा ही क्या रह जाएगा, कुछ ना कुछ लफड़े तो होने चाहिए। तो भाई साहब लफड़े चालू होते हैं यहां से, ये देखो <clears throat> लफड़े कहां से शुरू होते हैं, यहां से शुरू होते हैं। कैसे यहां पर से शुरू होते हैं जरा इस बात पे गौर फरमाया जाए, जाए तो भैया गौर फरमाने पर हम लोगों को यह पता चला कि सर अगर ईएन का नाम देखूं तो ईएन के नाम में ऑलरेडी इथाइलिनी डायअमाइन तो होता ही है। आपने डाई को एक बार यूज कर लिया और उसके बाद दोबारा उसकी जरूरत पड़ रही है, तो दो बार डाई ना लेते हुए उसकी जगह क्या लिया जाता है, बिस। ध्यान रखना क्या लिया जाता है, बिस। दो के लिए बिस, तीन के लिए ट्रिस, चार के लिए टेट्राकिस, पांच के लिए पेंटाकिस और छह के लिए जिसको देनी हो किस। ठीक है, छोड़ो, गंदी बात नहीं करना। क्या कहानी होती है, ईएन आपके पास में क्या होता है, इथाइलिनी डायअमाइन, उस पे क्या आ जाएगा आपके पास बिस। क्यों आया बिस? क्योंकि सर ऑलरेडी आपने अंदर की तरफ दो अमाइन ग्रुप को डिफाइन करने के लिए डायअमाइन लिख दिया था और ऐसे दो इथाइलिनी डायअमाइन के यहां पर दो ग्रुप जुड़े हुए हैं, सो फॉर दैट रीजन नाम पड़ा है बिस इथाइलिनी डायअमाइन, ये इसका नाम पड़ा है। नाउ बात कर लेते हैं भाई साहब अगला वाला। अगला वाला भी हमारे पास में ऐसा ही है, मिथाइलिनी डायअमाइन है।
सॉरी मिथाइल अमाइन है। तो यहाँ पर जब नाम रखा तो इस बार क्या हो रहा है सर, एक ही मिथाइल ग्रुप है, <coughs> यहाँ पर दो मिथाइल ग्रुप थे। तो देखो जब भी ऐसी सिचुएशन होती है तो आपने क्या लिखा, मिथाइल अमाइन, अंदर एक ग्रुप अलग है, ठीक है, अंदर एक ग्रुप अलग है और ऐसे दो ग्रुप हैं। तो मिथाइल अमाइन को जब यहाँ डबल क्वांटिटी मिली तो डबल क्वांटिटी में शो करने के लिए क्या लिखा गया है, बिस लिखा गया है। तो ध्यान रखना, आगे हम लोग आईयूपीएसी नेम को भी सॉल्व करेंगे, तो वहाँ अगर तुम लोगों को बिस, ट्रिस और टेट्राकिस देखने को मिल जाए तो इसका सीधा सा मतलब यह होता है कि आपका जो लिगेंड है अंदर से ऑलरेडी ऐसे ग्रुप बनाकर बैठा है जहाँ पर आपने क्वांटिटी को यूज कर लिया है, डाई ट्राई को यूज कर लिया है, तो बाहर की तरफ जो चीज आती है ऐसे ग्रुप्स को काउंट करने के लिए, तो वहाँ पर क्या आ जाएगा, बिस और ट्रिस आ जाएगा। ठीक है जी, क्लियर हुई बात, समझ में आ गया? तो चलो गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। अगला होता है हमारे पास में कि सर अगर कैटायनिक लिगेंड है तो क्या होगा। कैटायनिक लिगेंड में क्या आता है, ईएम आ जाता है। जैसे आपके पास में NO पॉजिटिव है तो NO पॉजिटिव के लिए क्या लिखा जाता है, नाइट्रोजाइलियम। ठीक है, क्या लिखा जाएगा, नाइट्रोजाइलियम, नाम ध्यान रखना रे भाई। फिर उसके बाद में ये देखा था ना हम लोगों ने कैटायनिक लिगेंड वाला, इसको क्या कहा जाता है, हाइड्रेजाइनियम। हाइड्रेजाइन होता है NH2 सिंगल बॉन्ड NH2, परंतु यहां पॉजिटिव चार्ज आ गया तो हाइड्रेजाइन जो है वो हाइड्रेजाइनियम में कन्वर्ट हो चुका है। जैसे अमोनिया अमोनियम में कन्वर्ट हो जाता है जब वो NH3 से NH4 पॉजिटिव बन जाता है। उसी प्रकार से होते हैं कुछ न्यूट्रल लिगेंड्स, और मैं अभी से ये बात तुम लोगों को बोल दे रहा हूं कि न्यूट्रल लिगेंड्स को पढ़ लेना अच्छे से। ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूट्रल लिगेंड्स लिखे हुए हैं क्योंकि सबसे ज्यादा समस्या यही लिगेंड देते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका कोई एक फिक्स पैटर्न नहीं होता। यहां तो ईएम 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 है, परंतु यहां कोई फिक्स पैटर्न नहीं है। जैसे H2O की बात की जाए तो भैया H2O को क्या बोल के रखा हुआ है, एक्वा। अगर NH3 की बात किया जाए तो बिल्कुल अलग नाम पे गया है, अमाइन। अगर आपके बात करते हैं CO तो कार्बोनिल, फिर फोर्थ नंबर पे नाइट्रोजाइल, अगर NO पॉजिटिव हो गया तो नाइट्रोजाइलियम, फिर C6H6 है तो बेंजीन, और अगर आपके पास ये अमाइड ग्रुप है, एसिटा अमाइड, ठीक है, अमाइड मतलब क्या, जहाँ पर कार्बोनिल ग्रुप और अमोनिया दोनों साथ में बैठे हुए होते हैं, ठीक है जी, तो ये होते हैं न्यूट्रल लिगेंड। नाउ बात कर लेते हैं एनायनिक लिगेंड, जिसके अंदर वैरायटी ऑफ लिगेंड्स पाए जाते हैं। एनायनिक लिगेंड को यहां पर पढ़ते टाइम पर आपको यह ध्यान रखना है कि एनायनिक लिगेंड के अंदर जब कभी भी नाम को प्रोनाउंस करते हुए ATE आता है तो ATE का क्या हो जाता है, ATO हो जाता है। जैसे नाइट्रेट का क्या हो गया है, नाइट्रेटो। फिर उसी तरह से कार्बोनेट का क्या हो गया है, कार्बोनेटो। और AC AC नेगेटिव का क्या हो जाता है, एसिटाइल एसिटोनेटो, ठीक है। ये कब होता है? जब कभी भी आप एनायनिक लिगेंड को कहां यूज करते हो? आईयूपीएसी के अंदर यूज करते हो, तब ध्यान रखना ये काम होता है एसिटाइल एसीटे एसिटोनेटो, ये कहानी होती है। क्लियर हो गई बात, गाड़ी आगे बढ़ाई जाए। आगे गाड़ी बढ़ाने पर हमारे पास मिलता है I T E I T O, ये कहानी होती है। I T E I T O का क्या किस्सा होता है? जैसे यहां बात किया जाता है सल्फाइट का सल्फाइटो, क्लोराइट का क्लोराइटो, NO2 नेगेटिव नाइट्राइट का क्या हो जाता है? नाइट्राइटो बन जाता है। क्लियर हो गया? तो बस रे भाई इतनी कहानी है। अब यहां पर आता है उस सवाल का जवाब जो थोड़ी देर पहले हमने देखा था। क्लोरीन एक्चुअल में क्या होता है? क्लोराइड होता है, परंतु अगर वो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर एज अ लिगेंड लिखा जाएगा तो क्लोराइड का क्या हो जाएगा? क्लोराइडो। साइनाइड का क्या हो जाएगा? साइनाइडो। और हाइड्रोक्साइड का क्या हो जाएगा? हाइड्रोक्साइडियो, सॉरी हाइड्रोक्साइडो हो जाएगा। ठीक है रे भाई, ये कहानी हो जाएगी। अब देखो इसके बाद में हमारे पास आती है अगली कैटेगरी। ठीक है जी, ये हो गए हमारे पास में <clears throat> एनायनिक लिगेंड। अब देखो अगला आता है हमारे पास में एम्बिडेंटेंट लिगेंड। एम्बिडेंटेंट लिगेंड के अंदर हमारे पास में क्या कहानी होती है सर? एम्बिडेंटेंट का किस्सा ये होता है कि जब दो जगहों से आप क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रॉन ले सकते हो। ठीक है, जैसे हम लोगों ने भी बात करी थी कि सर यहां पर क्या है, साइनाइड है, तो यहां पर क्या लिखा जाता है, साइनाइडो। फिर आपके पास में एनसी, देखो साइनाइड ग्रुप के अंदर अगर आप कार्बन से इलेक्ट्रॉन लोगे तो वो साइनाइडो है, ध्यान देना क्या है, साइनाइडो। परंतु अगर नाइट्रोजन से लेते हो तो वो क्या बन जाता है, आइसोसाइनाइडो बन जाता है, तो आइसोसाइनाइड हो जाएगा। NO2 नेगेटिव में नाइट्रोजन से लोगे तो नाइट्रो, और अगर ऑक्सीजन से लोगे तो नाइट्राइटो, ये वाली कहानी हो जाती है, है कि नहीं? परंतु अब आता है एक सवाल और बड़ा, सर यहां तो आपने साइनाइड लिखा हुआ है, ठीक है, यहां तो आपने साइनाइडो लिखा है, पर वहां साइनो क्यों लिखा सर, ये कैसे हो गया? तो भैया एक और आईयूपीएसी का छोटा सा रूल, एक और आईयूपीएसी का जो छोटा सा रूल यहां पर होता है भाई, वो निकल कर ये आएगा कि यहां पे जब कभी भी ऐसी सिचुएशन हो जहां आपके पास में जो कार्बन है वो डोनर हो, ठीक है, कार्बन जो है वो क्या है, डोनर है, तो कार्बन जब डोनर होता है तो ये जो आईडीओ है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, साइनाइडो जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ओ। पूरा ही लिख देता हूं ना यार, C Y A N cyanido जो है वो साइनो ग्रुप में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। इसलिए स्पेशली मैंने वो वाला मॉलिक्यूल या वो वाला जो <clears throat> लिगेंड है वो लेके रखा था ताकि आपको पता चल सके कि सर इतने रूल्स के बाद में भी एक ये वाला रूल मिस नहीं होना चाहिए कि फॉर स्पेसिफिकली साइनाइड के केस में साइनाइडो की जगह क्या लिखा जाता है, साइनो, क्योंकि यहां पर आप कार्बन से क्या कर रहे हो, लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन ले रहे हो। कार्बन एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जबकि यहां पर जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं वो तुम इनऑर्गेनिक Chemistry में पढ़ रहे हो। तो अगर भैया इनऑर्गेनिक में ऑर्गेनिक को मिक्स करोगे तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक नई चीज तो आएगी, तो ये नई चीज हमारे पास में वही हो रही है। ठीक है जी, चलिए गाड़ी आगे बताते बढ़ाते हैं हम लोग। दो क्वेश्चन आपको दे के रखे हुए हैं कि भैया इसको सॉल्व करके दिखाओ। यहां पर ये केटायन है, ठीक है, सिंपल तो दूंगा नहीं, ऑब्वियस बात है कि यार तुमसे पूछूंगा तो। यहां पर ये केटायन है, केटायन के साथ में है सेंट्रल मेटल एटम, इसके साथ में आपके पास एक साइनो ग्रुप का लिगेंड जोड़ के रखा है, ऑक्सीजन भी जोड़ के रखा है जो कि अगेन न्यूट्रल लिगेंड है, फिर यहां O2, NH3 और एक मॉलिक्यूल दे के रखा है इतना। अपना सॉल्व करके बताओ, जो इसका सही नाम लिखेगा उसको बढ़िया सा वहां पर कमेंट पे हम हार्ट दे देंगे। ठीक है जी, क्लियर हो गई बात। चलो गाड़ी थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। अब अगली कहानी पे हमारे पास में बढ़ने पर आते हैं आपके पास में आइसोमर्स। आइसोमर्स क्या होता है सर? बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, ये भी कोई पूछने वाली बात है क्या सर? आइसोमर्स की जब कभी भी बात की जाती है तो आइसोमर्स का मतलब होता है किस कलर से लिखा जाए, कुछ कलर में परिवर्तन किया जाए। <clears throat> चलो करते हैं, ये वाला कलर यूज करते हैं, पर ये बहुत फेड हो जाता है यार। चलो ये इस तरह का ब्राउन टाइप का कलर लेते हैं। बात करते हैं यहां पर आइसोमर्स की। तो भैया आइसोमर्स क्या होते हैं? आइसोमर्स वो होते हैं जहां पर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है, सेम होता है, परंतु इसका जो ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल फॉर्मूला होता है या इसको प्रेजेंट करने का तरीका होता है वो क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। ठीक है जी, तो उसको क्या कहा जाता है, मॉलिक्यूलर सॉरी आइसोमर्स कहा जाता है। आइसोमर्स के हमारे पास में यहां पर दो वैरायटी पढ़नी पड़ेगी। पहले हम देखेंगे स्ट्रक्चर आइसोमर्स को, देन उसके बाद में हम देखेंगे ऑप्टिकल आइसोमर्स को। स्ट्रक्चरल आइसोमर्स की जब कभी भी बात की जाती है तो पहले वाले आइसोमर्स होते हैं आयोनाइजेशन आइसोमर्स। आयोनाइजेशन आइसोमर्स की कहानी क्या होती है कि सर जब कभी भी आप बात करते हो कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स की या ऐसे कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की जिन्हें आयोनाइज करने पर यहां पर इनके आयंस में डिफरेंस निकल कर आ जाए। कैसे डिफरेंस निकल कर आएगा भाई साहब? सर बहुत आसान है। सब बोलेंगे हाँ बस जब देखो तब सर यही बोलते रहते हैं, बहुत आसान है बहुत आसान है। अरे भैया है ना आसान, कोई इतना टफ भी थोड़ी ना है। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा ऐसा बना दूं, ये गया इधर, र र र र, और ये गया हमारे पास में इधर। अब देखो यहां पर जब मैं इसको ब्रेक डाउन करता हूं तो ब्रेक डाउन करने पर यहां पर क्या मिल जाएगा सर, यहां जब आप इसको ब्रेक डाउन करोगे तो आपको एक तरफ मिलेगा PT NH3 4 Br2, यहां आ जाएगा 2 पॉजिटिव, और साथ ही साथ में यहां पर प्लस में मिलेगा ट्वाइस ऑफ Cl नेगेटिव। तो एक ये मिला। और इस वाले की अगर आप बात करते हो तो इस वाले पर आपको क्या मिल जाएगा सर, इस वाले पर आपको मिल जाएगा PT NH3 4 Cl2 2 positive plus twice of Br negative. क्या डिफरेंस निकल कर आया सर? दोनों में डिफरेंस यहां पर यह निकल कर आ रहा है कि अगर आप आयोनाइजेशन वाले की बात करते हो तो इसके अंदर सिचुएशन हमारे पास में ये बनती है कि जब इसको आयोनाइज कराया जाता है तो इनके जो आयंस बनते हैं वो डिफरेंट होते हैं। जैसे पहले आपके पास में कैटायन ये था और एनायन ये था, वहीं दूसरे वाले में ये कैटायन ये एनायन। जबकि अगर आप बात करते हो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, बस ब्रोमीन को अंदर लिगेंड में क्लोरीन ने रिप्लेस कर दिया और एक बार क्लोरीन को ब्रोमीन ने रिप्लेस कर दिया है, दैट्स इट, सिर्फ इतनी कहानी हो गई। तो इसको क्या कहा जाता है सर? इसे कहा जाता है आपके पास में आयोनाइजेशन आइसोमर। फिर बात कर लेते हैं अगला, अगला वाला हमारे पास में आता है हाइड्रेटेड। और इसे पढ़ने से पहले कृपया इस बात को और जान लिया जाए कि इसे हाइड्रेटेड के साथ में एक और नाम दिया जाता है, उसे कहा जाता है सॉल्वेटेड। ठीक है भाई साहब, क्या कहा जाता है? हाइड्रेटेड या फिर सॉल्वेटेड आइसोमर्स। और अगर मैं जब कभी भी बात करता हूं हाइड्रेटेड या सॉल्वेटेड आइसोमर्स की, तो हाइड्रेटेड या सॉल्वेटेड आइसोमर्स इस तरह से होते हैं। यहां होता क्या है कि जब कभी भी लिगेंड के तौर पर वाटर का मॉलिक्यूल ऐड किया जाता है तो इसकी क्वांटिटी में चेंज होने की वजह से यहां पर ये अलग-अलग प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर क्रोमियम से डायरेक्टली छह वाटर के लिगेंड्स जुड़े हुए होंगे तो ये वॉयलेट कलर आपको प्रोवाइड करेगा। और क्यों करेगा? वही यार crystal field splitting energy theory, जहां पे डीजी ट्रांजिशन दिखाया जाएगा। सबर कर लो, सबर कर लो, आएगा, आगे आएगा, लोड नहीं। ये थोड़ा सा हो जाए, बस थोड़ा सा बचा ये आइसोमर्स वाला पार्ट, ये हो जाएगा तो उसके बाद में क्या हो जाएगा आपके पास में आगे वो वाली कहानी भी आ जाएगी, लोड नहीं लेना भाई, ठीक है, वो वीबीटी फीबीटी सब आ जाएगा। नाउ बात कर लेते हैं यहां पर कि अगर छह में से एक बाहर चला गया H2O और कंपोजिशन कुछ इस तरह से बन गया, वाटर के मॉलिक्यूल्स जो लिगेंड थे और आउटर स्फीयर थे इनमें चेंज आया तो भैया कलर बदल गया, ब्राइट ब्लू कलर। फिर उसके बाद में यहां पर देखो 3H2O 2H2O, यहां पर क्या हुआ, दोनों के दोनों डार्क ग्रीन कलर प्रोवाइड कर रहे हैं, परंतु दोनों में फर्क क्या है सर? दोनों के अंदर फर्क यहां पर यह निकल कर आ रहा है कि यहां पर आपके पास में जब आयंस को देखा जा रहा है तो भैया देखो यहां पर क्या है, क्लोरीन का एक आयन मिल रहा है, Cl नेगेटिव एक इकलौता मिल रहा है, यहां पर कोई भी Cl नेगेटिव नहीं मिल रहा है। तो ये जो आयंस का इस बार खेल हुआ है, देखो प्रॉब्लम कहां पर आई है, प्रॉब्लम तो सर यहां पर यही आई है कि आपने यहां पर जो आयंस का खेल करा है, क्लोरीन एक जगह मिल रहा है, एक जगह नहीं मिल रहा है। तो इस सिचुएशन पे दोनों के दोनों क्या करते हैं, डार्क ग्रीन कलर प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। ठीक है भाई साहब, यहां पर हाइड्रेटेड सॉल्वेटेड का मामला खत्म। अगले आइसोमर्स होते हैं हमारे पास में लिंकेज आइसोमर्स। तो भैया लिंकेज आइसोमर्स की कहानी बहुत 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 सिंपल सी होती है कि यहां पर डिफरेंस आ जाता है लिंकेज के रिगार्डिंग। लिंकेज के रिगार्डिंग यहां पर क्या डिफरेंस आता है भाई साहब, जरा समझा दिया जाए आपको। जैसे यहां पर देखो दोनों के दोनों सेम कंपाउंड है, बस डिफरेंस यहां पर यह आया है कि यहां पर जो ग्रुप है नाइट्रो ग्रुप को ही ONO वाला फॉर्म यहां मिल गया है, जबकि यहां पर NO2 वाला फॉर्म मिला हुआ है। दोनों में डिफरेंस क्या है भाई साहब? पहली बात रंग बदल चुका है, और इसके अलावा दूसरी चीज ये आई हुई है कि यहां पे जब डोनर साइड ऑक्सीजन होती है तो नाम पड़ जाता है नाइट्राइटो, वहीं पर जब डोनर साइड नाइट्रोजन है तो नाम क्या होता है, नाइट्रो। तो कृपया इस बात का ध्यान दिया जाए कि जैसे ही आपके पास एम्बिडेंटेंट लिगेंड्स आते हैं तो एम्बिडेंटेंट लिगेंड्स के अंदर जब आपकी डोनर साइड चेंज होती है, बाकी सारा स्ट्रक्चर सेम रहेगा, तो उसको क्या कहा जाएगा, लिंकेज आइसोमेरिज्म कहा जाएगा। ना बात कर लेते हैं भाई साहब एक और बहुत ही भयंकर के इंपॉर्टेंट वाले आइसोमर्स की, जो कि होते हैं coordination आइसोमर्स। एग्जाम्पल एग्जाम्पल लिखकर रखा हुआ है, कहानी आपको NCERT की बुक में मिल जाएगी, तो कहानी वहां से आप पढ़ सकते हो, यहां से जानोगे आप कहानी का सारांश। ठीक है रे भाई, चलो तो इसी के रिगार्डिंग यहां पर एक बहुत सिंपल सी बात कही गई है। वो बात यह कही गई है कि दो मॉलिक्यूल लिखे गए हैं जिसमें कोबाल्ट ग्रुप यहां पर जुड़ा हुआ है किसके साथ में, हेक्सामाइन के साथ में, वहीं पर क्रोमियम ग्रुप जुड़ा हुआ है हेक्सा साइनो ग्रुप के साथ में। ठीक है, coordination आइसोमर्स में क्या हो जाएगा, यहां पर coordination बदल जाता है। Coordination नंबर किस बात पे डिपेंड करता है, number of ligands attach to the central metal atom. तो भैया कहानी क्या बोलती है, कोबाल्ट पहले सिक्स मोल छह अमाइन ग्रुप के साथ अटैच था, अब क्या कर दिया है, कोबाल्ट को हमने साइनो ग्रुप के साथ में अटैच करवा दिया। तो जब इस तरह से इंटरचेंज हो जाता है लिगेंड्स का या उसके coordination का, तो उसको क्या कहा जाता है, coordination आइसोमर्स कहा जाता है। तो भैया ये थे हमारे पास में कौन से वाले, ज्योमेट्रिकल। नाउ बात कर लेते हैं स्टीरियो आइसोमर्स की। तो भैया स्टीरियो आइसोमर्स का मतलब क्या, तो भाई साहब स्टीरियो आइसोमर्स जो स्टीरियो प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड करती है, जिसमें आपके पास में ए, पहला स्ट्रक्चर था, अरे उल्टा बोल दिया, इसमें क्या आता है, ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल आता है। पहले वाले स्ट्रक्चर थे, sorry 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 my mistake. ठीक है, तो इसमें आते हैं ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल।
ज्योमेट्रिकल में क्या होता है कि भैया ज्योमेट्री में चेंज आ जाता है और वो हमको पता है। प्लेन ऑफ सिमेट्री क्लास 11 का कॉन्सेप्ट पढ़ के रखा हुआ है ऑर्गेनिक Chemistry के अंदर, जहां हम लोगों ने पढ़ के रखा हुआ था कि प्लेन ऑफ सिमेट्री में जब एक साइड पर एक जैसे ही ग्रुप मिलते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है सिस कंपोजिशन। देखो भैया क्लोरीन क्लोरीन अमाइन अमाइन, परंतु इधर उधर बिगाड़ दिया तो बिगाड़ने पर क्या हो जाता है, हमारे पास में ट्रांस हो जाता है। परंतु हम लोग को पता है सिस और ट्रांस में से ज्यादा स्टेबल ट्रांस वाले होते हैं। सेम उसी तरह से क्लोरीन अगर दोनों के दोनों सिमिलर ग्रुप एक साइड में आए हुए हैं तो वो हो जाएगा सिस, परंतु अगर एक दूसरे के अपोजिट आ जाते हैं तो वो क्या कहलाएगा आपके पास में, ट्रांस स्टेट कहलाता है। <clears throat> ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात, सिंपल सा है। अब इसी के रिगार्डिंग आपके पास में अगली जो कॉन्सेप्ट होती है वो होती है ऑप्टिकल आइसोमर। ऑप्टिकल आइसोमर की कहानी ये होती है कि जब कभी भी इन पर सनलाइट पड़ती है तो सनलाइट पड़ने की वजह से ये जितने भी आपके पास में compounds होते हैं वो ऑप्टिकली एक्टिव हो जाते हैं। ऑप्टिकली एक्टिव होने का मतलब क्या होता है कि भैया सनलाइट जब इनके ऊपर पड़ती है ना, तो सनलाइट पड़ने पर हम ये बोलते हैं कि ये अपने यहां पर मिरर इमेज से रोटेट हो जाते हैं। देखो भैया ये दिख रहा है, इसका जस्ट उल्टा रोटेशन यहां पर आपके पास में फॉर्म हो गया। जब ये रोटेशन मिलता है तो रोटेशन दो टाइप का होता है, एक होता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी और एक होता है लेवियो रोटेटरी। डेक्स्ट्रो और लेवियो के अंदर क्या डिफरेंस होता है, जहां डेक्स्ट्रो रोटेटरी बोलता है कि भैया राइट हैंड साइड पर क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, वहीं पर लेवियो रोटेटरी बोलता है कि लेफ्ट हैंड साइड पर या फिर एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हैं। तो भाई साहब कहानी क्या होती है, अगर ये ऐसा घूमता है तो ये क्या है, डेक्स्ट्रो। डेक्स्ट्रो रोटेटरी में क्या होता है सर, यहां पर क्लॉकवाइज रोटेशन होगा जब सनलाइट इस पे पड़ेगी, और यहां पर आ गया अगर लेवियो तो लेवियो में क्या होता है सर, एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन होता है। तो ठीक है रे भाई साहब, इतनी सी कहानी है आपके पास में। नाउ आगे बढ़ जाते हैं बॉन्डिंग के ऊपर, बॉन्डिंग इन मेटल कॉम्प्लेक्सेस। तो भैया अब से कहानी चालू होगी, इस चैप्टर का जो सुपर हीरो है वो अब यहां पर आता है, जहां पर हम बात करते हैं बॉन्डिंग की। तो बॉन्डिंग इन मेटल कॉम्प्लेक्सेस में तीन टाइप के बॉन्डिंग्स हमें यहां पर बोली जाती है। एक होती है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, एक होती है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, इसमें एल लिख दिया जाए क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, और एक होती है एमओटी। एमओटी का मतलब क्या होता है सर, एमओटी का मतलब होता है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। ठीक है रे भाई, क्या होता है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। इतनी सी कहानी होती भैया। अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी वाली की बात अगर मैं कर देता हूं तो भाई साहब इस चैप्टर के अंदर स्पेशली अभी Class 12th में एमओटी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं दिया जाता है। जनरली वैलेंस बॉन्ड थ्योरी और क्रिस्टल फील्ड थ्योरी से ही आप लोगों को कोर्स बताया गया है। इस पे ऊपर कोर्स नहीं है तो कृपया हाथ जोड़ के आपसे निवेदन है कि ये मत लिखना कि सर जी एमओटी बता दो, क्योंकि एमओटी यहां से अभी रिलेट नहीं कर रहा है। और ये भी मत लिखना कि सर जेटीडी बता दो, जॉन टेलर थ्योरम जो होती है, जॉन टेलर डिस्टॉर्शन, क्योंकि वो सारे जो कॉन्सेप्ट होते हैं आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आएंगे। मैं जब वहां पर लेक्चर लूंगा तब उसको पढ़ा दूंगा। ठीक है रे भाई, चलो बात करते हैं दो major theory, valence bond theory और क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की। ठीक है भाई साहब, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की जब कभी भी बात की जाती है तो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अंदर होता है इलेक्ट्रॉनों का दान, इलेक्ट्रॉन दान दिए जाते हैं। पर बात होती है भैया इलेक्ट्रॉन दान देने वाला दानी कौन? तो इलेक्ट्रॉनों को दान देने वाला जो दानी होता है उसे कहा जाता है यहां पे लिगेंड। ठीक है रे भाई, क्या कहा जाता है उसे? लिगेंड कहा जाता है। अब मैं बात करता हूं लिगेंड जो है किसे दान देता है। ठीक है, लिगेंड दान देगा, किसे दान देगा रे भाई? लिगेंड यहां पर दान देता है सेंट्रल मेटल एटम को। ठीक है भाई साहब, तो सेंट्रल अपने मन से लिख लेना भैया, मैं यहां पर सिर्फ लिख देता हूं मेटल एटम। तो ये क्या करता है, मेटल एटम को यहां पर इलेक्ट्रॉनों का दान देता है। परंतु सबसे बड़ा सवाल यहां पर उठकर यह आता है कि ये जो दान में इलेक्ट्रॉन मिले हैं, तो ये जो दान के इलेक्ट्रॉन्स हैं कहां जाते हैं? ठीक है भाई साहब, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी यहां पर क्या बोलती है कि भैया दान दिया जाता है इलेक्ट्रॉनों का, दानी कौन? लिगेंड। लिगेंड किसको दान देगा? मेटल एटम को। पर ये जो दान के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कहां पर जाते हैं? तो भैया ये जो दान देने वाले इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो जाते हैं आपके पास में S orbital, P orbital and D orbital पे। और जब ये एस पी डी ऑर्बिटल्स पे जाते हैं तो यहां से अब आपके पास में कॉन्सेप्ट जुड़ता है हाइब्रिडाइजेशन का। ठीक है भाई साहब, किसका कॉन्सेप्ट जुड़ता है? हाइब्रिडाइजेशन। तो यहां पर जुड़ता है भैया हमारे पास में हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट, जिसको अभी आगे हम लोगों को पढ़ना रहेगा। ठीक है भैया, चलो बात कर लेते हैं यहां पे। अब देखो यहां पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट निकल कर आ रहा है। इस कॉन्सेप्ट के रिगार्डिंग क्या बोल के रखा हुआ है कि आपके पास में कोबोल्ट है जिसके पास होते हैं 27 इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर मैं यहां पर देखता हूं कोबोल्ट का, तो कोबोल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D seven four S two last वाले दो ऑर्बिट के लिए। अब कोबोल्ट अगर अपनी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में आता है तो ये थ्री डी सिक्स बना देता है। थ्री डी सिक्स का मतलब क्या? डी ऑर्बिटल में छह इलेक्ट्रॉन, पांच ये और एक ये छठा, छह इलेक्ट्रॉन यहां पर आ रहे हैं। अब बात ध्यान देना, देखो भाई साहब, जब भी कोबाल्ट अपनी आयनिक स्टेट में आ गया तो वो कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, उसके पास थ्री डी में इलेक्ट्रॉन है, परंतु फोर एस, फोर पी और फोर डी खाली बैठे हुए हैं। क्यों खाली बैठे थे? क्योंकि सर इलेक्ट्रॉन नहीं थे, है ना। क्या थे? इलेक्ट्रॉन नहीं थे, इसलिए क्या थे वो खाली बैठे हुए थे। जब ये यहां पर खाली बैठे हुए थे तो अब यहां पर क्या होता है भाई साहब? अब होता है यहां पे चमत्कार। क्या चमत्कार होता है कि सर ये जो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है कि सर यहां पर आते हैं छह लिगेंड्स। ठीक है रे भाई, क्या आते हैं? छह लिगेंड्स आते हैं। छह लिगेंड्स क्या करेंगे? यहां पर छह इलेक्ट्रॉन्स की लोन पेयर को दान कर देंगे या डोनेट कर देंगे। तो कृपया इस बात का यहां पे ध्यान रखा जाए कि यहां पर क्या किस्सा हुआ है कि सर कोऑर्डिनेशन नंबर छह होने की वजह से छह लोन पेयर डोनेट करे गए हैं। किसको? इन खाली डब्बों को। जब इन खाली डब्बों को इलेक्ट्रॉन डोनेट करा गया तो देखो क्या हुआ, एक साथ लॉन पेयर जा रही है तो दो इलेक्ट्रॉन इधर, दो इधर, दो इधर, दो इधर, दो इधर, दो इधर, टोटल छह जोड़ी इलेक्ट्रॉन डोनेट हो गए। जब छह जोड़ी इलेक्ट्रॉन यहां पर डोनेट हो गए तो कौन-कौन यहां पर पार्टिसिपेशन दिखा रहा था? सर यहां पर पार्टिसिपेशन दिखा रहा था एक एस, तीन पी और दो डी। तो इसमें हाइब्रिडाइजेशन कौन सा हो जाएगा? सर ये हो जाएगा S P three D two. ठीक है रे भाई, कौन सा हो जाएगा? sp3d2 hybridization हो जाता है। परंतु इस बात का ध्यान रखना, जब भी इस तरह से हाइब्रिडाइजेशन होता है तो एनर्जी का जो लेवल होता है बहुत ज्यादा हाई होता है। हाई एनर्जी क्यों होती है? क्योंकि भाई साहब आप चौथे ऑर्बिट तक फोर डी तक इलेक्ट्रॉनों को पहुंचा रहे हो, और आपको यह पता होना चाहिए कि भैया इतने जैसे जैसे एटम्स में दूरी बढ़ती जाती है तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या हो जाता है भैया, कमजोर होने लगता है। तो इतनी दूरी पर अगर किसी चीज को होल्ड करके रखना है तो ऑब्वियस बात है यार एनर्जी का लेवल हाई होगा। तो यहां पर क्या होता है, एनर्जी का लेवल हाई होता है। कहां पे? इस पूरे कॉन्फ़िगरेशन पे। अब देखो अगली चीज, अगर एनर्जी का लेवल होता है तो ये होता है लेबाइल। लेबाइल का मतलब क्या होता है? अस्थिर, सटका हुआ, बिगड़ा हुआ, अव्यवस्थित, या फिर बोला जाए अनस्टेबल। <clears throat> तो देखो भाई साहब, यहां पर sp3d2 hybridization पे हाई एनर्जी होता है जिससे लेबाइल होते हैं और अस्थिर हो जाते हैं। साथ ही साथ में आउटर ऑर्बिट यहां पर यूज किया जाता है 4d। इसके अलावा जब भी ऐसी घटना होती है जहां पर एनर्जी बहुत ज्यादा हाई है, क्योंकि आप बाहर जा रहे हो, बाहर जाने की कोशिश कर रहे हो, तो फॉर that reason यहां पे होती है हाई स्पिन, या फिर इसको कहा जाता है स्पिन फ्री कॉम्प्लेक्स। ठीक है भाई साहब, क्या कहा जाता है इसे? हाई स्पिन या फिर स्पिन फ्री कॉम्प्लेक्स। जब आप इलेक्ट्रॉनों को बाहर की तरफ डोनेट करवाते हो, इस डी ऑर्बिटल को छोड़कर दूसरे डी ऑर्बिटल के पास में जाते हो। ऐसी घटना पे यहां मैंने ये पाया कि इस थ्री डी के अंदर चार लॉन पेयर्स बची हुई थी।
चार लॉन पेयर्स बोलता हूं, चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स बचे हुए हैं। तो जो ये चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या जनरेट करवाते हैं सर? ये जनरेट कराते हैं पैरामैग्नेटिक नेचर या पैरामैग्नेटिज्म को जनरेट करवाते हैं। पता है कि नहीं पता? हम लोगों ने डी एंड एफ ब्लॉक में ही पढ़ के रखा हुआ था कि जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं तो वो क्या करते हैं, पैरामैग्नेटिक कैरेक्टरिस्टिक को जनरेट कराते हैं। क्लियर हो गई बात, समझ में आया क्या हुआ? इलेक्ट्रॉन्स जब जा रहे थे तो पहला तरीका यह था कि बिना थ्री डी को छेड़े हुए छह लिगेंड्स जो अपनी छह लॉन पेयर दे रहे हैं, जिस जिसको भी मिल रही है चुपचाप से दे दो। तो इसमें बाहर का एक फोर डी ऑर्बिटल यूटिलाइज हुआ, जिस वजह से इसको आउटर ऑर्बिटल कहा जाता है। एनर्जी का लेवल हाई होता है, जिस वजह से बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल होता है, और हाई एनर्जी लेवल की वजह से इसे कहा जाता है हाई स्पिन या फिर स्पिन फ्री कॉम्प्लेक्स। यहां बाहर देने की वजह से, अनपेयर्ड होने की वजह से पैरामैग्नेटिक कैरेक्टरिस्टिक जनरेट होता है। कहानी नंबर वन। कहानी नंबर टू, कहानी नंबर टू क्या बोलती है कि भैया जैसे पहले जो मिल रहा था उसे एक्सेप्ट कर लिया गया, परंतु सेकंड किस्सा यहां पर यह पाया जाता है कि भाई साहब यहां हुंड्स के रूल का क्या होता है, वॉयलेशन होता है। ठीक है भाई साहब, ध्यान रखना, क्या बोलता हूं कि यहां पे जो हंड्स है ना, तो यहां पे हंड्स का रूल जो होता है वो वॉयलेट हो जाता है। वॉयलेट की स्पेलिंग पता नहीं सही है कि नहीं है, मेरे को नहीं पता, पर वॉयलेट हो जाता है मतलब हम नहीं मानते। ठीक है, क्यों नहीं मानते सर? क्योंकि यहां पर देखो हंड्स बोलता है कि सभी को पहले एक एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा, उसके बाद रिपीटेशन चालू होगा। परंतु यहां पर एक सिचुएशन ऐसी आती है जब बिना रिपीटेशन के ही इलेक्ट्रॉनों को अंदर पुश कर दिया जाता है। तो यहां पर जो ये दो इलेक्ट्रॉन थे ना, ये जंप करके यहां आ जाते हैं और थ्री डी के अंदर तीन जोड़ी ऑलरेडी बन जाती है, और तीन जोड़ियों के ऑलरेडी बनने के बाद में जो छह लिगेंड छह लॉन पेयर दे रहे थे वो कहां जाएगा? डी के दो ऑर्बिटल में, जिस वजह से इसको लिखा जाएगा डी टू, एक एस में और तीन पी में। तो इसको क्या लिखा जाएगा? डी टू एस पी थ्री कहा जाता है। ध्यान रखना, क्या कहा जाता है रे भाई? डी टू एस पी थ्री कहा जाता है। डी टू क्यों कहा गया? क्योंकि सर इस बार इनर ऑर्बिटल लिया हमने, बाहर वाले का यहां पर कोई सपोर्ट हासिल नहीं करा, हमने अंदर वाले से ही काम चला लिया, तो डी टू एस पी थ्री यहां पर बन जाता है। और यहां पर इस सिचुएशन पे एनर्जी क्या होती है? लो हो जाती है। क्यों? क्योंकि भैया घर के अंदर ही है, बाहर जाओ तो एनर्जी ज्यादा लगेगी, भैया घर के अंदर है तो एनर्जी कम, एनर्जी कम तो स्टेबिलिटी हाई हो जाएगी। और यहां पर ध्यान रखना, अगर अंदर वाले से काम चलाया है तो क्या बनाएगा? इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनाता है। बाहर वाले डी का यूज करा तो आउटर, अंदर वाले डी का यूज करा तो इनर। इसके बाद बात करते हैं कि भैया ये क्या होते हैं? लो स्पिन कॉम्प्लेक्स होते हैं। लो स्पिन कॉम्प्लेक्स क्यों होते हैं? क्योंकि सर जबरदस्ती हुई है इनके साथ में।
क्यों जबरदस्ती हुई है? सर हुंड्स बोलता है या हंड्स बोलता है कि यहां पर पहले रिपीटेशन तब होगा जब सबको एक-एक इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा, परंतु मैंने हंड्स के रूल को वॉयलेट करा। हंड्स के रूल को क्या करा मैंने? वॉयलेट करा। वॉयलेट करके मैंने यहां पर बोल दिया कि भैया पहले इन तीनों को भर दो, उसके बाद में इनको खाली छोड़ दो। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, जो यहां पर तुम्हें ऐसे अनपेयर्ड दिखाई दे रहे हैं, इनको जबरदस्ती धक्का दे देकर दे देकर पुश करके हमने यहां पर लाया है। अब तुम खुद सोचो कि अगर कोई ज्यादा तुम्हें पुश करता है, जबरदस्ती करता है, तो एक समय बाद ऐसा आता है तुम्हारी एनर्जी बिल्कुल लो हो जाती है, है ना। तुमको कोई बोलता है जबरदस्ती, ए पढ़ ले रे, पढ़ ले रे, पढ़ ले रे, पढ़ ले, तो इतना अगर कोई पढ़ ले पढ़ ले बोलता है तो तुम उसके बाद में इतने लो एनर्जी पे चले जाते हो कि यार जब देखो तब पढ़ ले पढ़ ले बोलता रहता है, मेरे को नहीं पढ़ना। स्टेबल हो जाते हो, शांत हो जाते हो। तो यहां पर भी वही कहानी आ रही है। जबरदस्ती होने की वजह से यहां पर लो स्पिन कॉम्प्लेक्स होता है, परंतु हां इस जबरदस्ती से आपका नेचर डायामैग्नेटिक हो जाता है। क्यों? क्योंकि सर पेयरिंग हो गई है। ये वो लोग हैं जो लोग क्या करते हैं, बोले भैया मुझे दुनिया घूमनी है, मुझे क्या करना है, मुझे लाइफ को एंजॉय करना है, मुझे वर्ल्ड टूर करना है, मुझे दौड़ना है, पहाड़ों पे चढ़ना है, मुझे उठना है, मुझे गिरना है, फलाना करना है, ढिकाना करना है। तो इनके फलाना और ढिकाना में ये पैरामैग्नेटिक हो जाते हैं, अनस्टेबल हो जाते हैं, अनपेयर्ड हो जाते हैं। परंतु ये बेचारे घर वालों के प्रेशर में आकर मेहनत करते हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, माना कि इनकी एनर्जी लो होती है, ये बाहर जाकर घूमते नहीं हैं, पहाड़ों पे नहीं चढ़ते हैं, समुद्र में कूद नहीं लगाते हैं, परंतु हां इनके साथ में ये जरूर होता है कि सर इनकी पेयर्स बन जाती है, और पेयर्स अगर बन गई, जोड़ी बन गई, तो क्या होगा सर, इनकी लाइफ स्टेबल हो जाती है। तो यहां पर ऐसी कुछ घटना होती है। तो नेचर के बारे में बोला जाता है डायामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक हमको मालूम है भैया स्टेबल होते हैं, और पैरामैग्नेटिक अनस्टेबल। तो ये कहानी किसके लिए होती है सर? ये ऑक्टाहेड्रल के लिए होती है, जब आपके पास में छह लिगेंड्स को जोड़ा जाता है। ठीक है भाई साहब, अगर छह की जगह चार हो coordination नंबर, तो यहां से जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनते हैं ये परफॉर्म करते हैं या तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन, जहां पर शेप कैसा बनेगा टेट्राहेड्रल, या फिर dsp2 हाइब्रिडाइजेशन, जहां पर शेप कैसा बनेगा आपके पास में स्क्वायर प्लेनर। ठीक है, यहां पर क्या जबरदस्ती हुई है, देखो इसके साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं हुई। यहां पर आउटर में ही आपने फोर एस और पी फोर पी को सेटिस्फाइड कर दिया। यहां जोर जबरदस्ती हुई थी कि जो इलेक्ट्रॉन था इसको जबरदस्ती यहां पर इसके साथ जोड़ी बनवा दी, जोड़ी बनवा दी, डबल हो गए तो डी ऑर्बिटल एक खाली हो गया, तो यहां पे भी, यहां पे भी, यहां पे भी, यहां पे भी, तो आपके पास में चार लॉन पेयर्स आ चुकी हैं, बिकॉज चार आपने लिगेंड्स यहां पे फंसा दिए थे।
क्लियर हो गई बात, दो शेप बने, टेट्राहेड्रल एंड स्क्वायर प्लेनर। अब भैया गाड़ी थोड़ी सी मैं और आगे बढ़ाता हूं, जहां पे बात कर लेते हैं लिमिटेशंस की। लिमिटेशन क्या बोलता है कि भाई साहब जो वीबीटी थी does not distinguish between weak and strong ligand. ठीक है, अभी जो तुमने धक्का देने की बात करी है ना कि धक्का देकर डी ऑर्बिटल को जबरदस्ती पेयर्ड करा है, तो ये जो धक्का लगता है ना, ये धक्का किससे लगता है? स्ट्रॉन्ग लिगेंड से लगता है। परंतु वीबीटी ने बोला कि भैया हम नहीं बोलेंगे, बोले भैया कौन स्ट्रॉन्ग कौन वीक वो नहीं बोलता था। ठीक है, ये वाली कहानी होती थी ना। बात कर लेते हैं could not give any satisfactory explanation for the colours. अब हम लोग को पता है डी ऑर्बिटल्स जाने जाते हैं अपने डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की वजह से। भैया डी ऑर्बिटल ट्रांजिशन एलिमेंट्स ये कलर कंपाउंड को फॉर्म करते हैं, खास करके जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं वो कलर्ड कंपाउंड को फॉर्म करते हैं। परंतु भैया वीबीटी ने क्या बोला, मैं नहीं बताऊंगा। फिर तीसरे नंबर पे क्या आया, no explanation for thermodynamic and kinetic stability. ये हीट के रिगार्डिंग या फिर इनके जो काइनेटिक एनर्जी होगी या फिर जो केमिकल काइनेटिक्स होता है जिसमें डायरेक्शंस बताई जाती हैं, तो वीबीटी ने इसके बारे में भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया। Fail to explain relative energy of different shape, जो अलग अलग शेप होते हैं, जैसे कि हमने अभी देखा था कि सेम चार कोऑर्डिनेशन नंबर पे टेट्राहेड्रल और स्क्वायर प्लेनर दो शेप बन रहे थे, परंतु इन शेपों की जो रिलेटिव एनर्जी थी उसके बारे में भी इसने कुछ नहीं बताया। फिर बोलता है does not able to explain why magnetic moment varies with temperature. हमें पता है टेम्परेचर बढ़ाने पर मैग्नेटिक मूवमेंट में भी क्या होता है, चेंज होता है। क्यों? क्योंकि सर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में आते हैं, तो हाइब्रिडाइजेशन में चेंज होगा जिससे मैग्नेटिक मूवमेंट भी बदलेगा, परंतु नहीं बताया। ठीक है, अब क्या हुआ, इतनी सारी बातों के बाद में एक खुलासा किया गया और उस खुलासे में यह बताया गया कि वीबीटी एक्चुअल में पूरी की पूरी अजम्पशन के ऊपर बेस्ड थी। तो भैया जब सारी ही चीजें तुमने एज्यूम कर ली है, सारी ही चीजें मान के रख ली हैं, तो यहां पर कई सारी चीजें तो ऐसे ही तो बनेगी। ठीक है, तुम मान के तो रख लोगे कि भैया हमको 100 में से 100 नंबर आ जाएंगे, 100% आ जाएंगे, Chemistry का पेपर हो 70 मार्क्स का, 70 में से 70 एज्यूम करके रख लिया, परंतु let us assume हमें मिल रहे हैं 70 में से 70 नंबर्स, तुम्हें नंबर नहीं दिलाएंगे। 70 में से 70 नंबर तब आएंगे जब प्रॉपर तुमने स्टडी करके रखी होगी, प्रॉपर पढ़ के रखा होगा। इसलिए बोलता हूं भैया पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ाई लिखाई कर लो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला हमारे पास में आता है इंपॉर्टेंट क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। तो देखो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी एक्चुअल में बोलता क्या है। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी ये बोलता है कि अगर आपके पास में कोई मेटल एटम होता है जिसको चारों तरफ से या तो किसी नेगेटिव चार्ज ने या फिर किसी लिगेंड ने इसको घेर कर रखा है, तो इसको जब घेर कर रखा जाता है तो यहां पर मेटल्स और लिगेंड के बीच में एक electrostatic force of attraction feel किया जाता है। ठीक है, क्या किया जाता है? एक electrostatic force of attraction feel किया जाता है। बिल्कुल सही है सर, एक आपके पास पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है, तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को बताएगा। नाउ नेक्स्ट चीज जो यहां पर आती है वो ये होती है कि ये जो मेटल होता है, इस मेटल के अंदर भी इलेक्ट्रॉन्स हैं और इन लिगेंड्स या नेगेटिव चार्जेस के अंदर भी इलेक्ट्रॉन्स है। तो यहां से होता है मेन संताप चालू, यहां से ही भयंकर के खतरनाक कॉन्सेप्ट चालू होता है। और वो कॉन्सेप्ट ये चालू होता है कि जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं मेटल एटम के अंदर, वो रिपल्शन को फील करते हैं। रिपल्शन को फील करने का मतलब क्या कि सर यहां से जो इलेक्ट्रॉन्स अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं ना, तो यहां से जो मेटल जो अपने इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड करके बैठा है, इनके बीच में रिपल्शन हो रहा है। अब रिपल्शन होने की वजह से क्या होगा सर? रिपल्शन होने की वजह से यहां पर हम लोगों को एक रिजल्ट देखने को मिलेगा। सर वो रिजल्ट देखने को यह मिलेगा कि ये अगर डी ऑर्बिटल है, ठीक है रे भाई, ये अगर आपके पास में डी ऑर्बिटल है और यहां पर कुछ ऐसा काम चल रहा है। अब इसके पास में कौन आ गया? लिगेंड आ गया NH3। अब ये लिगेंड के पास में भी इलेक्ट्रॉन है, इस डी ऑर्बिटल के पास में भी क्या है? इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्शन चालू होता है और इस रिपल्शन की वजह से लड़ाई झगड़े चालू होंगे, टेंशन चालू होगी। तो उस टेंशन से बचने का एक रास्ता निकाला जाता है इन डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉनों के द्वारा। ये परफॉर्म कर देते हैं हाइब्रिडाइजेशन, जहां पे ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो यहां पेयरिंग कर लेते हैं। जब यहां पर ये लोग पेयरिंग करते हैं तो पेयरिंग करते टाइम पर यहां पर कुछ ऐसा अब देखने को मिल जाता है। मतलब क्या हो रहा था कि ये जो थे ना, ये इनको परेशान कर रहे थे, ये इकलौते थे, तो इनको परेशान कर रहे थे ये वाले लिगेंड्स के लॉन पेयर, जिस वजह से इन्होंने परेशानी से बचने का रास्ता ये अपनाया कि भैया इससे दूर भाग जाओ, दूर भागकर कहीं अपनी जोड़ी बना लो। जैसे इन लोगों ने यहां अपनी जोड़ी बना ली तो आ हा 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 आनंद आ जाएगा। क्यों आनंद आ जाएगा? क्योंकि ये थोड़े से स्टेबल हो जाएंगे। तो ऐसी कुछ घटना होती है। अब भैया इसी घटना के रिगार्डिंग एक घोर कॉन्सेप्ट, ठीक है, लोग बोलते हैं कोर कॉन्सेप्ट, हम बोलते हैं घोर कॉन्सेप्ट। घोर कॉन्सेप्ट निकल कर आता है, वो कॉन्सेप्ट होता है डीजनरेसी का। अब वही आपका मेन क्रिस्टल फील्ड थ्योरी का कॉन्सेप्ट है। इस कॉन्सेप्ट के रिगार्डिंग क्या होता है, डी ऑर्बिटल की अगर बात की जाती है तो ये डी ऑर्बिटल टोटल पांच भागों में बटा हुआ रहता है। इन पांच भागों के बारे में अगर ज्यादा जानकारी चाहिए तो D and F block element वहां पर मैंने वो बना के रखा है रे भैया, उसका वन शॉट वहां जाकर एक बार देख लेना।
बाकायदा बताया है कि एक्चुअल में डी ऑर्बिटल्स में छह ऑर्बिटल्स होते हैं और उन छह ऑर्बिटल्स के अंदर जो आपके पास में दो एक्सियल ऑर्बिटल्स होते हैं उनको मर्ज करके ही एक मिक्स्ड ऑर्बिटल बनाते हैं जो होता है डी जेड स्क्वायर। ठीक है भाई साहब, उसको वहाँ अच्छा खासा मैंने बता के रखा हुआ है, पूरा समझाया है, तो वहाँ जाकर एक बार आप उसे देख सकते हो। ठीक है, वापस टॉपिक पे आते हैं। यहां पर डी ऑर्बिटल में पाँच डब्बे, जिसमें से ये तीन जो होते हैं ये होते हैं नॉन एक्सियल, ठीक है, और ये जो होते हैं ये होते हैं एक्सियल वाले। तो यहां पर ऐसी कुछ कहानी है। इन सभी के बीच में पाई जाती है डीजनरेसी। अब कई बार क्वेश्चन आता है कि भैया ये डीजनरेसी का मतलब क्या होता है, तो कृपया इस बात का ध्यान दें कि सर इस डीजनरेसी का मतलब होता है कि जब कभी भी एनर्जी का लेवल समान या इक्वल होता है, बराबर बराबर होता है, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर हम कहते हैं कि ये क्या है, डीजनरेटेड ऑर्बिटल्स हैं। ध्यान रखना, डी ऑर्बिटल्स जिसके अंदर इन पाँचों ऑर्बिटल्स की एनर्जी अगर सेम होती है तो उसको क्या कहा जाता है, डीजनरेसी कहा जाता है। परंतु लफड़ा आता है यहाँ पर इस इक्वालिटी को या डीजनरेसी को मेंटेन करने का। ये डीजनरेसी मेंटेन हो सकती है कब? ये डीजनरेसी तब मेंटेन हो सकती है जब मेटल आयन को कोई नेगेटिव चार्ज क्या करता है, यहाँ पर चारों तरफ से घेर कर बैठता है। ठीक है, कोई नेगेटिव चार्ज घेर कर बैठेगा तो डीजनरेसी मेंटेन रहेगी, डी ऑर्बिटल के जो एनर्जी लेवल हैं वो मेंटेन रहेंगे। परंतु ध्यान रखना कि यहाँ पर ये जब मेंटेन नहीं हो पाते हैं तो उसका रीजन कौन सर, उसका रीजन है ये लिगेंड। ठीक है, क्या है उसका रीजन, ये लिगेंड। तो भैया जब ये लिगेंड इस सेंट्रल मेटल एटम को घेरते हैं ना, तो इनको घेरने की वजह से एसिमेट्रिकल एनर्जी यहाँ पे प्रोड्यूस होती है। प्रोड्यूस होती मतलब जो उनकी एनर्जी होती जहाँ पर बराबर बराबर थी ना, वो एसिमेट्रिकल हो जाती। कैसे, अभी वो भी बताऊँगा। तो ये जो एसिमेट्रिकल एनर्जी जनरेट होती है ना, उससे क्या होता है, डीजनरेसी लूज हो जाती है। और डीजनरेसी लूज होने की वजह से इनके अंदर से हम क्या बोलते हैं कि यहाँ पर एनर्जी में स्प्लिट हो जाता है। ये क्या बोला मैंने? मैंने बोला सर जब लिगेंड इसके चारों तरफ आ जाते हैं ना, तो लिगेंड आने से एसिमेट्री जनरेट होती है एनर्जी में, और एनर्जी में एसिमेट्री जनरेट होने से डीजनरेसी लूज हो जाती है, और उस डीजनरेसी के लूज होने का यहां पर जो रिजल्ट निकल कर आता है उसे कहा जाता है क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी। ठीक है भाई साहब, क्या कहा जाता है? क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी, क्योंकि एनर्जी स्प्लिट हो गई है ना, एसिमेट्री हो गई, पहले सब बराबर बराबर थे, अब बराबर बराबर नहीं रहे, तो वहां से क्या कॉन्सेप्ट निकला था? Crystal field D, crystal field splitting energy का कॉन्सेप्ट निकलता है। अब इस कॉन्सेप्ट के रिगार्डिंग कहानी क्या होती है कि सर यहां पर स्प्लिटिंग हो जाती है। स्प्लिटिंग किसमें हो जाता है? Difference in energy of d orbitals. D orbitals की एनर्जी में स्प्लिटिंग हो जाता है। भैया कैसे होता है जरा बताएंगे? तो जी हां सर बताएंगे। देखो रे भाई क्या कहानी है, डी ऑर्बिटल्स में पांच डब्बे, पांच डब्बे। अभी ये क्या है? ये शो कर रहे हैं डी जनरेसी। अब यहां पर कौन आया सर? यहां पर आया लिगेंड। तो सर जब लिगेंड का यहां पर अटैक हुआ तो degenerated orbital non degenerated d orbitals में हो गए कन्वर्ट, जिससे कि इन्होंने यहां पर बना के रखा हुआ है average energy of d orbital का कॉन्सेप्ट या फिर स्फेरिकल क्रिस्टल फील्ड को। ठीक है, अभी यहां डीजनरेसी क्या हो गई? खत्म हो गई। जब ये एनर्जी या डीजनरेसी खत्म हुई तो इसके खत्म होने से यहां पर दो पार्ट में ये बट गए। पहले वाले बने non axial dxy dyz dzx, जिनको कहा गया है टी टू जी। ठीक है रे भाई, क्या कहा गया है इन्हें? सर इन्हें कहा गया है टी टू जी। और जो आपके पास एक्सियल वाले थे इन्हें क्या कहा गया? इजी कहा जाता है। इनको स्प्लिट करने वाली जो लाइन होती है जो इसके एवरेज को दिखाती है उसको क्या कहा जाता है? बेरी सेंटर कहा जाता है। ठीक है भाई साहब, समझ में आया कॉन्सेप्ट? क्या बोल के रखा था? डी ऑर्बिटल दो पार्ट में टूट गए, EG T two G, T two G non axial जिसमें D X Y D Y Z D Z X आते हैं, और ये एक्सियल वाले जिसमें क्या आता है? ई जी आता है। ये कॉन्सेप्ट निकल कर आता है। अब देखो मेन कॉन्सेप्ट यहां से बनेगा, मेन कॉन्सेप्ट सारा यहां से बनकर आता है। कैसे बनकर आता है भैया जरा समझाते हैं आपको। भाई साहब पता है इसमें है ना, इसको मुझे क्लोज करना चाहिए। कैसे क्लोज? ऐसा, ए छोटा हो जा रहा है भाई, क्या छोटा ना हो रहा हो। हाँ ये हुई ना बात। अभी ये हुआ ना स्प्लिट यार, यहां पे इस तरह से, यही तो हमें स्प्लिट करना है। ठीक है, देखो ये क्या हो गया हमारा बेरी सेंटर। अब देखो भाई साहब कहानी यहां पर बहुत सिंपल थी। डीजनरेसी जब यहां पर डिस्टर्ब होती है तो डिस्टर्ब होने पर जो एनर्जी होती है वो क्या हो जाती है, अलग-अलग बदल जाती है या बोला जाए स्प्लिट हो जाती है। तो इस तरह से जब स्प्लिटिंग होती है तो उसको क्या कहा जाता है, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग कहा जाता है। और जो एनर्जी यहां पे फॉर्म होती है उसको क्या कहा जाता है, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी। ठीक है भाई साहब, तो इसी वजह से इसका नाम क्या पड़ता है, C F S E, crystal field splitting energy इसका नाम पड़ता है। परंतु यहां पर इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को यह देखने वाली है कि सर जब इसको तोड़ा गया तो दो पार्ट में तोड़ा, एक्सियल नॉन एक्सियल ये करके रख दिया था। अब कहानी ये होती है कि यहां पे ये जो मिड लाइन है बैरी सेंटर, बैरी सेंटर के ऊपर जो आता है उसे कहा जाता है हाई एनर्जी वाला, और जो नीचे आता है उसे क्या कहा जाता है, लो एनर्जी वाला कहा जाता है। अब इस एनर्जी के रिस्पेक्ट में कहानी क्या बनती है जरा थोड़ा सा तुम लोग समझना। होता क्या है, अगर मैं बात करता हूं टोटल पांच ऑर्बिटल्स होते हैं, तो पांच ऑर्बिटल्स के लिए क्या करा जाता है, यहां पर इस तरह से इसके डिनोमिनेटर में लिख दिया जाता है पांच। अगर बात किया जाता है तो ये ईजी के रिस्पेक्ट में टी टू जी को जब यहां पर आप कंपेयर करोगे तो यहां कितना दिखाई देगा रे भाई आपको, यहां दिखाई देगा थ्री। वहीं अगर इसका उल्टा करते हैं कि अगर मैं एनर्जी का लेवल यहां पर चेक करता हूं विथ रिस्पेक्ट टू ईजी तो वैल्यू कितनी आएगी, माइनस का टू बाय फाइव आ जाएगी। रीजन बहुत सिंपल सा है, रीजन सर यहां पर यह आ जाता है कि सर यहां पे आपके पास में टोटल तीन के कंपैरिजन जा रहे थे, यहां पर दो ऑर्बिटल्स के कंपैरिजन जा रहे थे, तीन दो का जो गैप हुआ है ना तो उस पे बात ये कर रहे हैं। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा प्लस का 0.6 और इसको सॉल्व अगर आप करते हो तो कितना आ जाएगा भैया, माइनस का 0.4। अगर सीएफएसई की बात करते हो तो सीएफएसई ऑक्टाहेड्रल की जो एनर्जी होती है उसको डेल्टा ओ से रिप्रेजेंट किया जाता है, और अगर टेट्राहेड्रल होगा तो उसको डेल्टा टी से हम क्या कर देंगे, रिप्रेजेंट कर देंगे। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात। ये कहानी किसकी रहती है हमारे पास में, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की रहती है। जब छह लिगेंड यहां पर आके अटैक करते हैं जिससे आपके पास में कुछ इस तरह से कहानी बनती है। एनर्जी का डिफरेंस याद रखना, ऊपर वाले की स्प्लिटिंग ज्यादा होती है, नीचे वाले की कम होती है, इसीलिए माइनस का पॉइंट फोर है, ऊपर वाला पॉइंट सिक्स देता है। परंतु बात करते हैं कि सर ये जो स्प्लिटिंग हुई थी तो इस स्प्लिटिंग से दो केस बनते हैं। दो केस किस तरह से बनते हैं सर? पहला केस बनता है जब कभी भी कोई स्ट्रॉन्ग लिगेंड, जैसे आपके पास में रखा हुआ है अमोनिया, अमोनिया का जब कभी भी यहां पर अटैक होता है डी ऑर्बिटल्स के अंदर, ठीक है भाई साहब, अब ये कहानी है। अब मैं बात करता हूं कि सर एक्चुअल में क्या था। यहां पर जो अमोनिया होता है ना वो आयरन के ऊपर क्या करता है, अटैक कर देता है। आयरन कौन सा वाला, Fe2 पॉजिटिव वाला अटैक करता है। अगर शुरुआत में मैं बात करूं तो शुरुआत में क्या होता है कि सर इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कैसे होते हैं, डीजनरेटेड इस तरह से रहते हैं, डीजनरेसी को शो करते हैं। अभी अमोनिया का अटैक हुआ, अमोनिया का अटैक होने से डीजनरेसी किसमें हुई, इसमें जनरेट हुई, और इसमें जो डीजनरेसी जनरेट हुई तो उसकी वजह से यहां पर ये दो पार्ट में क्या हो चुका है, स्प्लिट हो चुका है। तो इसी को क्या कहा गया है, C F या क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी कहा गया है। ये स्प्लिटिंग क्यों हुई सर? ये स्प्लिटिंग हुई थी बिकॉज ऑफ स्ट्रॉन्ग फील्ड्स की वजह से, इसीलिए वजह से इसको क्रिस्टल फील्ड थ्योरी भी कहा जाता है, या फिर आपके पास में जो फील्ड लिगेंड थ्योरी रहता है उसको भी इसमें कहा जाता है। ठीक है भाई साहब, अब देखो वापस से गाड़ी को हम पुरानी गाड़ी डायरेक्शन पे लेकर आ जाते हैं। क्या हुआ यहां पे सर? यहां पे स्ट्रॉन्ग वाले के होने की वजह से स्ट्रॉन्ग लिगेंड्स हमेशा क्या करते हैं सर? पुश करते हैं। यहां पर मैंने बताया था ना कि ये लिगेंड्स क्या करते हैं, मेंटेन नहीं रख पाते हैं अपनी डीजनरेसी को सेंट्रल मेटल एटम, क्योंकि लिगेंड्स के जो लॉन पेयर वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं वो डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स को पुश करते हैं। तो यहां पर क्या हुआ, इसको पुश करा, तो पुश करने से यहां कंडीशन ये निकल कर आती है कि आपके पास में रखे हुए जो इलेक्ट्रॉन है, जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं, ये वाला सपोज उठकर यहां आ गया और ये वाला उठकर यहां पर आ गया, जिस वजह से क्या हो गई, पेयरिंग हो गई। तो यहां पर इस तरह से पेयरिंग क्या हो जाती है, परफॉर्म हो जाती है। परंतु ये पेयरिंग कहां हुई होगी सर? ये हुई है D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स में हुई है। ठीक है भाई साहब, ये वाली कहानी हुई है। अब यहां पर ये क्या होते हैं सर? ये वाले जो होते हैं वो होते हैं नॉन एक्सियल। ठीक है रे भाई, क्या होते हैं? नॉन एक्सियल। डाटा की बात करते हो, अगेन यहां पर वही आएगा पॉइंट फोर और यहां पर क्या आ जाएगा प्लस का पॉइंट सिक्स, ये वाली घटना हो जाएगी। अब भैया स्ट्रॉन्ग लिगेंड ने क्या करा, उसको हमेशा ऐसा पुश करा कि पुश करके वो यहीं का यहीं आ गया, जिससे कि आपके पास में डी ऑर्बिटल के अंदर जो नॉन एक्सियल वाले होते हैं, नॉन एक्सियल वाले कौन कौन से होंगे सर? एक ये होगा D X square Y square और एक होता है ये डी जेड स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। तो अब ये क्या करेगा, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर देगा। ठीक है, जो थोड़ी देर पहले मैंने बताया था ना कि यहां पर इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्सेस मिलते हैं, ये देखो यहां पर बताया था हमने कि यहां पर हाइब्रिडाइजेशन कहां गया इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, ये देखो यही वाला था। यहां तीन आपकी लॉन पेयर, तीन जो थी वो डी ऑर्बिटल्स भर चुका था और यहां पर दो डब्बे खाली थे, तो खाली डब्बों पे स्ट्रॉन्ग लिगेंड की वजह से क्या हुआ, ये यहां पर आ गया है। अब ये कॉन्सेप्ट किसका था, ये तो सर वीबीटी का कॉन्सेप्ट था, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का कॉन्सेप्ट था, परंतु वैलेंस बॉन्ड थ्योरी इसी बात को नहीं समझा पाई थी और इसी बात को किसने यहां पर कवर कर दिया, इस बात को यहां पर कवर कर दिया क्रिस्टल फील्ड थ्योरी ने। ठीक है, हमको पता है यहां पर लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बन जाते हैं, साथ ही साथ में कैरेक्टरिस्टिक क्या हो जाता है, डायामैग्नेटिक हो जाता है। तो सेम कहानी आपके पास में यहां भी बन जाएगी। क्या हो जाएगा अगर मैग्नेटिक नेचर की बात की जाएगी तो आप बोलोगे सर इसका नेचर कैसा होता है, डाया मैग्नेटिक। और वहीं पर अगर आप बात करते हो यहां वीक लिगेंड्स की, तो वीक लिगेंड्स में क्या होता है सर, अंदर धक्का नहीं दिया जा सकता, और धक्का नहीं दिया जा सकता तो ये क्या बनाते हैं आपके पास में, ये इस तरह से ऑर्बिटल्स को यहां पे बनाते हैं। तीन ये बने हुए हैं और दो ये बने हुए हैं। पहले क्या हुआ था, यहां के जो दो थे वो उठकर यहां पर आ गए थे। नेचर की बात की जाए सर, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो जो इसका नेचर है वो कैसा हो जाएगा आपके पास में, पैरामैग्नेटिक। ठीक है भाई साहब, ये कहानी हो जाएगी। अब इसके बाद में एक चीज का ध्यान रखना कि यहां पर जो क्रिस्टल फील्ड की जो एनर्जी का डिफरेंस होता है वो बहुत ज्यादा होता है। क्यों ज्यादा होता है? क्योंकि सर आपने पुश करा, पुश करने से एक ऐसी स्टेट आई जहां पर पेयरिंग हो चुकी है, स्टेबिलिटी आ चुकी है, और इसके बाद में अगर यहां देखो तो सर स्टेबिलिटी नहीं है। अगर आप खुद सोचो कि आपके साथ में कुछ ऐसी घटना होती है कि भैया जहां पर एक स्टेबल कपल है और एक अनस्टेबल कपल है, तो यहां पर क्या होगा, वो स्टेबल कपल हमेशा यहां पर यही बात करेगा कि अरे यार उनकी संगत में नहीं पड़ना, उनकी संगत में पड़ जाओगे तो क्या हो जाएगा, लड़ाई झगड़े बढ़ जाएंगे। तो ये क्या है सर, ये स्टेबल कपल लोग हैं क्योंकि इनके पेयरिंग पूरी दे के रखी हुई है। तो ये क्या करते हैं, ये यहां पर बहुत ज्यादा दूरी बना के रख लेते हैं, परंतु यहां पर बात की जाए ये अनस्टेबल है। ठीक है, ये क्या है, अनस्टेबल है। तो अनस्टेबल वालों के साथ में क्या होता है भैया, सिंगल सिंगल लड़के सिंगल लड़के, कुछ और निकलने वाला था मुझसे, सिंगल लड़के सिंगल लड़के यहां पर बैठे हुए थे। तो ये जो सिंगल लड़के लोग रहते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे का दर्द समझते हैं। इस वजह से इनके बीच का जो एनर्जी डिफरेंस होता है वो क्या होता है, कम होता है। तो बस रे भाई ये कहानी है। परंतु ये क्यों हुआ, वीक फील्ड लिगेंड, वो क्यों हुआ, because of strong field ligand. अब बात कर लेते हैं भैया थोड़ी सी और आगे, जहां पे हम लोगों को बताना होता है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। बहुत आसान है बताना, देखो किस तरह से। यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो हमने क्या करा था, टी टू जी और ई जी दो लेवल में इसको कन्वर्ट करके रखा हुआ था। हम लोगों को ये बहुत अच्छी तरीके से पता कहां से रे भाई, ये देखो ये कहानी हमारे पास में क्या हो जाएगी। अब देखो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स वाली किससे हो जाएंगे, टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स वाले में किससे क्या हो जाएंगे कि आपके पास में जो कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा भैया, यहाँ पे फोर हो जाएगा। ठीक है, कोऑर्डिनेशन फोर होने का नंबर फोर होने का मतलब क्या हो गया, चार लिगेंड्स यहाँ पे जुड़ जाएंगे। सेम कहानी होगी अगर स्ट्रॉन्ग लिगेंड और वीक लिगेंड की बात की जाएगी तो स्ट्रॉन्ग लिगेंड क्या कर देगा, यहां पर देखो इतना ज्यादा एनर्जी में डिफरेंस क्रिएट कर देगा, वहीं वीक लिगेंड में जो एनर्जी का डिफरेंस होगा वो कम होगा। और कैसे होगा वो अभी कहानी बताई थी मैंने, ठीक है रे भाई।
ठीक है, अब देखो भाई साहब अगली घटना क्या होती है। देखो यहाँ पर जो ये डिफरेंस होगा रहेगा तो आपके पास में सेम, यहाँ पर मैंने कहीं कर दिया कहीं कर दिया, थोड़ा सा इसको हटा दिया जाए, ठीक है। यहां पर जो एनर्जी का डिफरेंस होगा यहां इसमें क्या हो जाएगा, छोटा सा चेंज आ जाएगा। अब देखो क्या चेंज आएगा जरा देख लेते हैं। यहां पर मुझे ये तो मालूम है कि जो कंपैरिजन होगा एनर्जी का वो पांच ऑर्बिटल्स में हो जाएगा, परंतु अब क्या होगा सर, इसके कंपैरिजन में यहां पर दो ऑर्बिटल डिवाइड हुए हैं तो ये हो जाएगा प्लस का टू बाय फाइव, जबकि यहां पर क्या आना चाहिए माइनस का थ्री बाय फाइव। तो जब आप यहां पे टेट्राहेड्रल फॉर्मेशन करोगे तो टेट्राहेड्रल फॉर्मेशन में क्या हो जाएगा कि आपके पास में जो यहां पर डेल्टा टी होगा वो निकल कर आ जाएगा कितना, प्लस का, अरे कलर अलग ही नहीं मानता यार रे भाई, जो ये निकल कर आएगा वो कितना निकल कर आ जाएगा भैया, ये निकल कर आ जाएगा प्लस का 0.4। और वहीं अगर मैं बात करता हूं यहां पे तो यहां कितना आ जाएगा, माइनस का 0.6, ये वाली वैल्यू आ जाएगी। यहां पर ये एनर्जी का डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि वीक लिगेंड है, वीक लिगेंड पे ऐसा कुछ भी नहीं पाया जाता है। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात। तो ये strong and weak field ligand की बात हो जाती है। नाउ आगे बात कर लेते हैं भैया कि एक इन कहानी के अंदर जो स्ट्रॉन्ग और वीक फील्ड लिगेंड्स की बात की जा रही है तो उनकी एक सीरीज होती है जिसको हम कहा हम कहते हैं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, जो कि बताती है स्ट्रेंथ ऑफ लिगेंड्स की। तो भैया सबसे कमजोर कौन होता है सर, सबसे कमजोर होता है आयोडीन, उसके बाद ब्रोमीन, और सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग वाले में कौन आके रखा है यहां पे, कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है रे भाई, ये आके रखा हुआ है। अब यहां पे इसका जो स्टडी है वो बहुत ज्यादा आसान है। कैसे आसान है कि सर आप बोलोगे आयोडीन की, तो आयोडीन अपने आप में एक बड़ा मॉलिक्यूल होता है, ठीक है, full colour brightness in Akai TV, ये होता है उसका याद करने का तरीका। तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन बड़े साइज की वजह से यहां पर इस पे इतनी ताकत नहीं होती है कि वो इलेक्ट्रॉनों को पुश कर सके, तो इस वजह से ये वीक लिगेंड की कैटेगरी में आता है। वहीं पर कुछ खास लिगेंड्स को आपको याद रखना है, जैसे आपके पास हो गया अमाइन, और ये क्या है हमारे पास में, वही जो चिलेटिंग लिगेंड था, कौन सा वाला, बाइडेंटेंट वाला, इथाइलिनी डायामाइन और साइनो ग्रुप और कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग लिगेंड्स की कैटेगरी में आते हैं, जो कि यहां पर क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनों को करते हैं पुश डी ऑर्बिटल के, जिस वजह से यह घटना होती है। परंतु इस पे भी आगे केस बनता है, क्या केस बनता है जरा ये ध्यान रखना। और भैया मेरे ये जो दो केस बता के रखे हैं डी फोर आयंस के लिए, ये मैंने थोड़ा शॉर्ट में बता के रखा है, बिकॉज अगर सिर्फ और सिर्फ सीएफटी की बात मैं अगर करता हूं तो बहुत सारा मुझे कैलकुलेशंस आपको करके दिखाना पड़ेगा, मॉलिक्यूल के शेप बनाने पड़ेंगे, क्योंकि होता क्या है डी ऑर्बिटल के डबल डम्बल शेप के अंदर जिस तरह से अटैक करवाया जाता है किसका, लिगेंड्स के इलेक्ट्रॉनों का, तो वो बहुत ज्यादा मायने रखता है। परंतु बात यह है कि हम लोग ये जो वन शॉट पढ़ रहे हैं एक्चुअल में हम इंपॉर्टेंट बातों को पढ़ रहे हैं। परंतु हाँ, इस बात की मेरी गारंटी है कि आप लोगों को डिटेल्ड लेक्चर भी मिलेगा और वो जो डिटेल्ड लेक्चर होगा वो आपको सबसे बेस्ट मिलेगा यहाँ पे। परंतु जो समय की डिमांड है ना, या समय की जो मांग है, उसकी वजह से थोड़ा सा मुझे भी यहाँ पर खुद को रोकना पड़ रहा है ताकि आप लोगों तक कम समय में काम काम की बातें पहुंच सके। ठीक है भाई साहब, चलिए जी बात कर लेते हैं। अब भैया यहां पर कहानी आपके पास में निकल कर आती है कि अगर आपके पास में डी फोर आयंस की बात की जाए तो जो सी एफ एस ई होती है ऑक्टाहेड्रल की, अगर उसकी वैल्यू कम होती है पेयरिंग एनर्जी के, ठीक है, पेयरिंग हमने देखा था ना, वो जो पेयर कर रहे थे वो वाली, तो इस सिचुएशन पे आपके पास में जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिलता है वो क्या मिलता है, टी टू जी में होते हैं तीन इलेक्ट्रॉन और ई जी में क्या हो जाता है, एक इलेक्ट्रॉन हो जाता है। क्लियर हुई बात? मतलब क्या है कि सर डी फोर का मतलब यह है कि जैसे यहां पर आपने टोटल छह रखे हुए हैं तो मात्र चार रखे हुए होते टी टू जी के अंदर, जिसमें से तीन जाते और ई जी के अंदर क्या होता, एक जाता, सारे अनपेयर्ड ही यहां पर हमको दिखाई देते। ठीक है, ऐसी सिचुएशन होती। अब ये टी टू जी थ्री और ये जो ई जी वन है, इस सिचुएशन पे जो आपके पास में कंडीशन आती है, क्यों आती है? क्योंकि सर आपने वीक फील्ड लिगेंड्स को यहां पे डाल के रखा है। डी फोर आयंस का मतलब क्या होगा कि सर ये डी ऑर्बिटल का आपने जो डब्बा बना के रखा हुआ था, इसके अंदर चार इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट थे, तो ये जो चार इलेक्ट्रॉन्स अगर यहां पर इन्फ्लुएंस में आते हैं वीक लिगेंड के, तो जब इनके दो पार्ट होते हैं तो भैया दो टुकड़ों में से हमको पता है एक में होता है टी टू जी जहां पर होते हैं तीन डब्बे, एक होता है ई जी जहां पर होते हैं दो डब्बे। तो इस सिचुएशन पे अगर आप देखते हो तो यहां टी टू जी में तीन जाता और ई जी में कितना चले जाता, एक चले जाता, मतलब ये ऐसा का ऐसा ही यहां पर इलेक्ट्रॉनों को बांट दिया जाता। तो ये क्या बनते, वीक फील्ड लिगेंड्स की वजह से, और इनका जो स्पिन होता वो क्या होता, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर देते। हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स क्या होते हैं, अपने इसी हाइपर नेचर की वजह से काफी ज्यादा अनस्टेबल भी होते हैं। वहीं पर अगर मैं बात करता हूं कि यहां अगर इस C F S E for octahedral compounds या ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की जो एनर्जी है वो पेयरिंग एनर्जी से क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, तो इस सिचुएशन पे आपके पास जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फॉर्म होता है वो कुछ ऐसा होता है। इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के रिगार्डिंग होगा क्या सर, ये जो आपने यहां टी टू जी बना के रखा हुआ है ना, इसमें एक दो तीन और यहां हो जाएंगे चार इलेक्ट्रॉन, जबकि ऊपर ईजी वाला पूरी तरह से खाली रहेगा। अब ये वाली घटना क्यों हुई थी, क्योंकि सर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड लगाया तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड इसको धक्का देकर क्या कर देगा, यहां पे पुश कर देगा, आप जबरदस्ती पेयरिंग करवा देगा। ठीक है, अब यहां पर यह पेयरिंग हुई, अब क्या होगा, मुझे और धक्का देना है, और धक्का देने पर क्या होगा, और तुम यहाँ पर इसकी पेयरिंग परफॉर्म कर सकते हो। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया? तो वही है रे भाई, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड यहाँ पर आएँगे, यहाँ पर क्या बना देंगे ये लोग, लो कॉम्प्लेक्स या लो स्पिन कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर देंगे। सिचुएशन ध्यान रखना, आपके पास में ऑक्टाहेड्रल के लिए पेयरिंग एनर्जी से एक बार वैल्यू कम है तो आपका वीक फील्ड लिगेंड का किस्सा बन रहा है, और अगर आपके पास में पेयरिंग एनर्जी की वैल्यू कम है और ऑक्टाहेड्रल वाला वैल्यू ज्यादा है तो वहाँ पे लो स्पिन कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो रहा है। अब आता है एक one of the most important relation जो आप लोगों को कई बार पूछा गया है एग्जामिनेशन पे। देखिए भाई साहब क्या होता है ये, ये होता है रिलेशन बिटवीन CFSE, किस किस के लिए, ऑक्टाहेड्रल और टेट्राहेड्रल के लिए। तो भैया क्या कहानी होती है जरा ध्यान देना। भाई साहब ऑक्टाहेड्रल की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर छह लिगेंड जाएँगे, टेट्राहेड्रल की बात करता हूँ तो यहाँ पे चार लिगेंड जाते हैं। अब होता क्या है कि कोऑर्डिनेशन नंबर फोर और लिगेंड यहाँ पर चार होने की वजह से इसकी जो एनर्जी है या एनर्जी की स्प्लिटिंग होती है वो कम हो जाती है। वो कितनी रह जाती है, मात्र टू बाय थर्ड हो जाती है। पर वही बात करता हूँ अगर direction of orbital does not coincide with the direction of ligands के। पहले क्या हो रहा था, ऑक्टाहेड्रल के अंदर जितने भी आपके पास में जो एक्सियल और नॉन एक्सियल वाली कहानी थी ना, तो वहाँ पे कोइंसाइड कर रहे थे। टेट्राहेड्रल में क्या हो रहा है, ये कोइंसाइड नहीं कर रहे हैं, टकरा नहीं रहे हैं। फॉर that reason जो इसकी स्प्लिटिंग होती है वो भी कितनी रह जाती है, टू थर्ड ही रह जाती है। अगर इन दोनों में ये वाली घटना होती है तो इससे एक रिलेशन बनता है, वो रिलेशन ये बनता है कि भाई साहब कि जो टेट्रा, टेट्राहेड्रल की स्प्लिटिंग होती है वो होती है two by third into two by third time of octahedral, जिससे आपके पास में रिलेशन बनेगा delta T is equal to four by nine of delta O. और यही वो वाला रिलेशन है जो आपको एग्जामिनेशन में डायरेक्ट पूछा जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि आपको ये बोल देंगे कि सामने वाला कि भैया पूरा एक्सप्लेन कर दो। एक्सप्लेन भी अगर करना है तो इन दो पॉइंट्स के थ्रू आप उसे एक्सप्लेन कर सकते हो, जिससे कि आपके पास में ये रिलेशन बनकर आ जाएगा। जहाँ तक बात है इसमें से MCQs आने के सबसे ज्यादा चांसेस है रिगार्डिंग दिस, या एक आध न्यूमेरिकल आपके पास में आ जाएगा कि एनर्जी का अमाउंट दे दिया जाएगा, आइदर इट इज ऑक्टाहेड्रल या टेट्राहेड्रल, और एक वैल्यू को देकर दूसरी वैल्यू निकालने के लिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। सिंपल आएगा भैया। जे डबल ई और नीट की बात अलग होती है, वहाँ पे कॉन्सेप्ट इससे थोड़े और ज्यादा डीप जाएँगे, ठीक है, क्योंकि इसको समझाने में डेढ़ दो घंटा लग जाता है यार अगर पूरा डिटेल में पढ़ो तो। चलो भाई साहब अब अगली कहानी पे बात कर लेते हैं, colours in coordination compound. Coordination compound में एक्चुअली कलर किस तरह से बनता है। तो भैया एक चीज ध्यान रखो, जब टी टू जी और ई जी का एनर्जी लेवल इस तरह से जाता है, जहाँ पर ई जी हायर एनर्जी स्टेट होती है, वहीं T two G lower energy state होती है, तो होता क्या है कि सर यहाँ पर ये एक इलेक्ट्रॉन रखा हुआ है कुछ इस तरह से।
जब इस इलेक्ट्रॉनों को यहां पर सनलाइट या फोटॉन्स दिए जाते हैं तो ये क्या हो जाएगा रे भैया, ये यहां पर हो जाता है जंप। ठीक है भाई साहब, यहां पर क्या हो चुका है, ये जंप हो चुका है। अब देखो होगा क्या कि सर जब इसको एनर्जी मिल रही है तब भी ये क्या करता है, यहां ऊपर चले जाता है, और जैसे ये ऊपर जाएगा यहां से ये क्या कर देगा भैया, हमारे पास में एनर्जी को कर देगा रिलीज। और आप खुद सोचो जो एनर्जी रिलीज होती है वो लाइट के फॉर्म पे रिलीज होगी, और जब ये लाइट के फॉर्म पे रिलीज होगी तब आपको क्या मिलेंगे, coordination compounds में कलर्स मिल जाते हैं, और इसी को ही डीडी ट्रांजिशन कहा जाता है। जब कभी भी इलेक्ट्रॉन अपनी लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट में जंप करता है और जंप करके वो एनर्जी को बाहर निकाल देगा, तो उस सिचुएशन पे क्या हो जाएगा भैया, वो फोटॉन्स बाहर जा रहे हैं और उसी से ही आपको इनके कलर्स दिखाई देंगे। तो इसी को क्या कहा जाता है रे भैया, डीडी ट्रांजिशन कहा जाता है। अब जैसे कलर्स की मैं बात कर लेता हूं तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके पास में रिएक्शंस बोल लो या कलर्स बोल लो। जैसे कि आपके पास में दे के रखा हुआ है कि आपके पास में यहां पर हेक्सा, एक्वा और निकल रखा हुआ है, निकलेट या निकल बोल दो, और ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी जा रही है इसकी प्लस टू। जब इसको आप लोगों ने यहां पर एक और लिगेंड के साथ मिलाया जो कि क्या था, इथाइलिनी डायमाइन, इसके साथ में मिलाया तो जो ग्रीन कलर था वो किसमें कन्वर्ट हो गया, पेल ब्लू कलर में कन्वर्ट हो गया। रीजन सर ये लिगेंड आ गया, ठीक है, ये लिगेंड क्या करता है सर, ये जो लिगेंड आया है ना ये इलेक्ट्रॉन को पुश करता है। किस इलेक्ट्रॉन को पुश करता है सर, ये जो डी ऑर्बिटल का आपका इलेक्ट्रॉन है ना, तो ये डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स को पुश करता है। पुश करने की वजह से वहां पर वो डीडी ट्रांजिशन परफॉर्म होगा और उस वजह से कलर में परिवर्तन हो जाएगा। टू एच टू ओ बाहर निकला। अब क्या हुआ सर, यही वाला जो आपके पास में पेल ब्लू कलर का कंपाउंड रखा हुआ था, इसके अंदर मैंने और लिगेंड डाले, और लिगेंड डालने की वजह से क्या होगा कि सर इलेक्ट्रॉन और पुश करेगा, वापस रिपल्शन बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन को और पुश करा तो कलर किसमें कन्वर्ट हो गया, ब्लू या फिर पर्पल कलर में कन्वर्ट हो गया। इसके बाद में और फिर से लिगेंड मिलाया, तो जितने बार आप लिगेंड्स मिलाते जाओगे उतना ही ज्यादा रिपल्शन बढ़ेगा। रिपल्शन बढ़ने की वजह से डी ऑर्बिटल को इलेक्ट्रॉनों को लगेगा धक्का, और उस धक्के की वजह से वो क्या करेंगे, जंप करते चले जाएंगे। जब वो वहां पर जंप करेंगे तो वो कहलाएगा डीडी ट्रांजिशन, जिससे यहां पे कलर का फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है ना भैया, तो बस इतनी सी कहानी है। नाउ बात कर लेते हैं भैया इसकी एक लिमिटेशन की। तो भाई साहब इसकी यहां पर लिमिटेशन ये होती है कि unable to explain covalent character between the metal and ligands के। ठीक है, ये क्या करता है कि यहां पर सिर्फ एक ही बात बोलता है कि भैया आयोनिक बॉन्ड बन रहे हैं।
ठीक है, क्या बोलता है, आयनिक बॉन्ड बन रहे हैं। अब कुछ हद तक मुझे समझ में आ गया सर आयनिक बॉन्ड क्यों बन रहे हैं, क्योंकि सर साफ देखने को पड़ रहा है कि इथाइलिन डायमाइन क्या कर सकता है, यहां पर इलेक्ट्रॉन को डोनेट करवाता है डबल साइड से। इसके अलावा साइनो ग्रुप आ गए, या बात कर दिया कार्बन मोनोऑक्साइड की, तो सर समझ में आ रहा है। परंतु ये जो एक्वा वेक्वा वगैरह आ गए, तो सर यहां पर क्या हो रहा है, यहां आप बात करते हो कि सॉलिड कंपाउंड है, सॉलिड कंपाउंड तो वहां आयनिक फॉर्मेशन कर रहे हैं, आयंस का फॉर्मेशन कर रहे हैं। तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी इस बात को नहीं बता पाया था कि किस तरह से कोवलेंट कैरेक्टरिस्टिक्स एग्जिस्ट करता है बिटवीन मेटल एंड लिगेंड, और जिसको आपने किसमें बताया है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में बताया गया है ज्यादा प्रॉपर तरीके से। परंतु समस्या की बात यह है कि तुम लोगों को Class 12 के अंदर उस एमओटी का कॉन्सेप्ट नहीं दे के रखा है रिगार्डिंग दिस। ठीक है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के रिगार्डिंग एमओटी का कॉन्सेप्ट नहीं दे के रखा हुआ है। एमओटी का जो कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ आप लोगों को दिया गया है, कहां पे वो दे के रखा है, केमिकल बॉन्डिंग में, वो भी सिंपल सिंपल मॉलिक्यूल्स के लिए। जैसे आपके पास में ऑक्सीजन गैस हो गया, फलाना गैस दिखाना, तो वो उन सिंपल सिंपल मॉलिक्यूल्स के लिए दे के रखा है, अदरवाइज इनके लिए ज्यादा कुछ नहीं दे के रखा हुआ है। अब एक छोटा सा पार्ट इसके अंदर और है जहां पर हम लोगों को बताया जाता है इसका यूज किसमें होता है। तो भैया हमको पता है कि इनका यूज होता है लैब रिएजेंट के तौर पे, या फिर जो कलर इंडिकेटर्स होते हैं उनके तौर पे। तो भाई साहब इनकी जो कहानी है ना, ये जो सिंपल सी वाली कि कहां कहां इसका यूज होता है, तो थोड़ा सा काम मैं आप लोगों को दे रहा हूं कि आप लोग थोड़ा सा उसको देखो और ये पता कर लो कि भैया कहां कहां इनका यूज होता है। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात। यहां पर मेन मेन सारे कॉन्सेप्ट हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं रिगार्डिंग coordination Chemistry के, या बोला जाए कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स compounds के। ठीक है भाई साहब, परंतु खास बात ध्यान रखो जो शुरुआत से मैं बोलते आ रहा हूं कि कहां कहां पर कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, वो आप लोगों को देखना ज्यादा जरूरी है। यहां पर बीच में मानता हूं क्वेश्चन मैंने नहीं डाले हैं, और उसका रीजन भी यहां पर यह है कि भाई साहब इससे क्या होता है कि वीडियो की हमारी लेंथ बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, तो इसी की भरपाई करने के लिए मैंने यहां पर आप लोगों के लिए एक स्पेशल सीरीज भी चालू करके रखी है, जहां पर लाइव आपको इनके चैप्टर्स के रिगार्डिंग क्वेश्चंस या जो MCQ रहेंगे वो सॉल्व करवाऊंगा। साथ ही साथ में आप लोगों को PYQ वगैरह भी इस चैप्टर के रिगार्डिंग पूरे के पूरे मिल जाएंगे, जो एक अलग सेपरेट वीडियो में रहेंगे। ठीक है, ताकि एक ही वीडियो इतना ज्यादा लेंदी ना बन जाए कि आप लोगों के साथ में बहुत सारी समस्याएं वो क्रिएट कर दे। परंतु हाँ, इसके जो नोट्स वगैरह है ना, वो सारे नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे जरूर मिल जाएंगे, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही साथ में मिल जाएगी, कमेंट बॉक्स में मैं डलवा दूंगा। ठीक है भाई साहब, तो बस रे भाई, बस इतनी सी कहानी होती है फिर हमारे पास में coordination compounds की या coordination Chemistry की। अगर आपको ये वीडियो लगा है अच्छा तो फटाफट से चैनल को कर दो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, क्योंकि यहाँ पर भैया इतने सारे और भी कंटेंट्स आपके पास में अभी आने वाले हैं और हो सकता है जब भी आप ये वीडियो देखो तो उस टाइम तक ये अपलोड हो भी गए होंगे। तो ये सारी चीजें आपको मिल जाएगी कहां पर, सिर्फ और सिर्फ Step Up Academy पे। ठीक है, तो बस इसी बात के साथ मैं करता हूं मैं इस वीडियो को एंड। मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को टाटा बाय बाय।